Hello everyone, a very good evening to all of you. कैसे हैं आप सभी? Am I audible and visible? हाँ जी, क्या सभी बच्चों को मेरी आवाज आ रही है? मैं सुनाई दे रही हूँ, दिखाई दे रही हूँ? गुड इवनिंग एवरीवन, कैसे हो बेटा आप लोग? क्या हाल चाल आप सभी के? जल्दी जल्दी से एक बारी फटाफट से कमेंट कर दो, am I audible and visible? यार आपको पता ही है कि क्लास 11 की क्लास अभी अभी खत्म हुई है, है ना? मैंने रेस्ट भी नहीं लिया है और मैं तुरंत आ गई हूँ आप लोगों की क्लास में। सो, कभी-कभी हो जाता है बेटा पाँच दस मिनट, आई डोंट थिंक पाँच दस मिनट में इतना कुछ मेजर डिफरेंस है, कभी-कभी आप लोग एडजस्ट कर सकते हो, है ना? चलो जी, गुड इवनिंग जी सभी को, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सभी? फटाफट से आ जाइए इन द क्लास। आज हम लोग करने वाले हैं Footprints Without Feet के सभी चैप्टर्स जो आपको प्री बोर्ड और बोर्ड में देंगे बहुत ज्यादा फायदा। कल मैंने आप लोगों को सारी की सारी पोएट्रीज कराई थी, राइट? हमने दस, नौ, नौ पोएट्री, नौ पोम हमने कल करी थी कल की क्लास में, राइट? एंड मुझे बहुत खुशी है बताते हुए कि मेरे साथ 300 बच्चे तो बने ही हुए थे कल की क्लास में। आज मैं आप लोगों को सारे चैप्टर्स एक ही क्लास में कराने वाली हूँ Footprints Without Feet के, यानी कि आपकी सारी रिवीजन आज इकट्ठे होने वाली है। बहुत मजा भी आने वाला है आज हमको। तो फटाफट से आप लोग एक बार ही आ जाइए, क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिए जल्दी जल्दी से, और कमेंट सेक्शन में स्पैम कर दीजिए ma'am we can do it. और रही आपकी क्लास की टाइम चेंज करने की बात, तो दिवाली के बाद मैं आपकी क्लास का टाइम चेंज कर दूंगी, ठीक है? दिवाली के बाद आपकी क्लास का टाइम मैं 7 पी एम या 7:30 पी एम पे कर दूंगी, सिंपल, ओके। बट दिवाली तक हम यही टाइम को फॉलो करेंगे, ठीक है? दिवाली तक हम यही टाइम को फॉलो करेंगे और दिवाली के बाद मैं आपका टाइम चेंज कर दूंगी। अभी के लिए फटाफट से यार, मुझे बिल्कुल भी लाइक और शेयर नहीं दिख रहा है क्लास में, जल्दी जल्दी लाइक और शेयर कर दो क्लास को, ठीक है? बिकॉज ये जितने भी चैप्टर्स तुम्हें दिख रहे हैं, जो लिस्ट तुम्हें दिख रही है, A Triumph of Surgery, Thief Story, Midnight Visitor, Question of Trust, Footprints Without Feet, Making of a Scientist, Necklace, Bholi, The Book That Saved the Earth, सारे चैप्टर, 9 के 9 चैप्टर्स आज मैं तुम लोगों को कराने वाली हूँ, ठीक है जी? वी कैन डू इट, बिल्कुल। अच्छा यार, ये मत बोला करो कि मैम इग्नोर कर रहे हो ये वो फलाना, कोई किसी, यार ये हमारी एक फैमिली है, हमारा चैनल है, तुम्हारा चैनल है, इस पे कोई किसी को इग्नोर नहीं करता, ठीक है? तो ये बाहर के लोग बोले, बाहर के बच्चे बोले तो समझ भी आता है कि मैं किसी और चैनल पे पढ़ा रही हूँ, वहां के बच्चे बोले तो ठीक है, वहां चल जाता है। बट तुम लोग ये बोलते हो तो मुझे बहुत बुरा लगता है यार, तुम मेरे अपने बच्चे हो, है ना? तो तुम लोग ऐसे मत बोले करो कि यार मैम इग्नोर कर रहे हो, ये है, वो है। अब मेरा ध्यान कैमरा पे है, अगर मैं कैमरा पे नहीं तो ऐसे पढ़ाऊँगी, देखो नीचे, ये मैं तुम्हारे कमेंट देख रही हूँ, अच्छा लगेगा तुम्हें मैं ऐसे देख रही हूँ, ऐसा लगेगा किससे बात कर रहे हो, राइट? तो जब मैं यहाँ देख रही हूँ तो मैं कमेंट नहीं देख पा रही, कमेंट नीचे, समझ रहे हो? चलो जी शुरू करें, कैन वी स्टार्ट? यार एटलीस्ट 300 लाइव वॉचिंग तो क्रॉस कर दो यार, फिर शुरू करते हैं। हाँ मजा आ जाएगा, जल्दी से लाइक और शेयर कर दो, 300 लाइव वॉचिंग तो क्रॉस करा दो फटाफट से, फुल एनर्जी के साथ शुरू करते हैं हम लोग हमारी क्लास को, बहुत मजा आएगा। आज हम पीछे से करेंगे चैप्टर्स, आज हम ट्रायम्फ ऑफ सर्जरी से शुरू नहीं करेंगे, आज हम the book that save the earth से शुरू करेंगे, ठीक है? पीछे से आज हम चैप्टर्स की शुरुआत करने वाले हैं मेरी जान। ऑल राइट, जितने बच्चे नए आए हैं चैनल पे स्वागत है बेटा जी, आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा क्योंकि वहां आपको फ्री क्वेश्चन आंसर्स मैं देती हूँ, ठीक है? तो आप अगर देखोगे डिस्क्रिप्शन में पहले नंबर पर ही टेलीग्राम का लिंक है और दूसरे तीसरे नंबर पे आपको playlist मिल जाएगी जिसमें class 10th के सभी चैप्टर्स मैंने डाल रखे हैं, ठीक है? अच्छा जो को लाओ, अच्छा हाँ हाँ मैंने प्रॉमिस किया था कि मैं कल की क्लास में जो को लाऊँगी, तो जैसे ही आप लोग 300 लाइव वॉचिंग और 300 लाइक्स क्रॉस कर दोगे मैं जो को क्लास में ले आऊँगी, अभी ले आऊँगी, जो जगी भी हुई है, अभी जो जगी भी हुई है तो अभी जो आ भी जाएगी। तो मैं फिलहाल कर रही हूँ क्लास को शुरू, जैसे ही मुझे दिखेगा कि आप लोगों ने वॉचिंग और लाइक्स 300 क्रॉस करा दिए हैं, जो क्लास में आ जाएगी, ठीक है? So let's start this amazing amazing class of ours जो आपको Pre-Boards और आपके Boards में 100% मदद करेगी, चाहे आप किसी भी बोर्ड में हो। सो Footprints Without Feet को हम कवर करने वाले हैं। सबसे पहला जो चैप्टर है ट्रायम्फ ऑफ सर्जरी ऑब्वियसली, बट हम लोग आज लास्ट से शुरू करेंगे, ठीक है? हम लोग बिल्कुल लास्ट चैप्टर से शुरू करेंगे, the book that save the earth से, चैप्टर नंबर 9 से। आज हम उल्टी गिनती गाएँगे, 9 8 7 6 5 4 3 2 1, ऐसे आज हम लोग जाएँगे, ठीक है मेरी जान? ठीक है, चलो जी शुरू करते हैं फटाफट से। So the book that save the earth. अब ये जो सेंट्रल आइडिया है ना the book that save the earth का, तुम्हें भी पता है वो क्या है, क्योंकि मैंने ये अभी अभी आपको बताया था। दैट इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन इज ऑलवेज क्या होती है, नुकसानदायक होती है, है ना। अगर तुम्हें कोई भी आधी अधूरी बात पता है ना, वो नुकसानदायक है। मान लो तुम दो दोस्त हो, ठीक है, किसी कोई तीसरा आया तुम्हारे बीच में आग लगा दी, तुम क्या करोगे? जाकर अपने दोस्त से कलेश कर लोगे, लड़ाई कर लोगे, राइट? क्योंकि तुम्हें पूरी बात पता ही नहीं है। तो जब भी ऐसा होगा ना कि तुम लोगों को पूरी बात नहीं पता, तो देखना उस चीज से हमेशा नुकसान ही होगा। और ये चैप्टर इसका जीता जागता सबूत है, समझते हो? So it also describe how the world was saved from the Martian invasion. अब मैंने आपको चैप्टर के अंदर बताया था, मैंने आपको लाइन बाय लाइन हर चैप्टर करा रखा है। ये वाला चैप्टर भी लाइन बाय लाइन अभी पिछले हफ्ते ही मैंने आपको कराया है। जस्ट इन केस अगर किसी को देखना हो कि भाई एनसीईआरटी की लाइन बाय लाइन हमें तो पढ़ना है, तो वो भी मैंने करा रखा है, Playlist में आपको मिल जाएगा। सो मार्शियन इन्वेजन मतलब जो लोग मार्स पे रहते हैं उन लोगों ने सोचा भाई हम ना अर्थ पे हमला करेंगे। तो ये चैप्टर हमें बताता है कि कैसे एक किताब ने, एक बुक ने बचा लिया हम अर्थ के लोगों को मार्स के लोगों से। ओके, अब बुक का नाम क्या था? मदर गूज। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद रखना। बुक का नाम था मदर गूज और ये बुक थी बुक ऑफ राइम्स। जो नर्सरी राइम्स होते हैं ना, जैसे कि Humpty Dumpty sat on a wall. आप सब भी प्लीज अपनी अपनी नर्सरी राइम्स कौन कौन सी आपको याद है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, क्योंकि मुझे याद है मेरी जॉनी जॉनी यस पापा वाली, हम्टी डम्टी वाली, बाबा बाबा black sheep, twinkle twinkle little star, मुझे ये चार याद है। तो नर्सरी राइम्स की ना एक बुक थी जिसका नाम था बेटा जी मदर गूस, और इस बुक का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है इस चैप्टर में, ठीक है। अब ध्यान देना, ये जो प्ले है ना, ये चैप्टर एक प्ले, एक नाटक के फॉर्म में है। ये जो प्ले है ये कौन से साल का है? 2550। अभी हम कहाँ हैं? 2023। सोचो, तो ये जो प्ले है ये फ्यूचर में सेट किया गया है। तो फ्यूचर के जो लोग हैं ना वो इस प्ले को देख रहे हैं और वो हमारे टाइम की बात कर रहे हैं कि जो भाई हमारा टाइम था ना उसमें ना एरा ऑफ बुक्स बोला जाता है। अब आप लोग किताबों से पढ़ते हो, हम सबके पास किताबें हैं, हमें पता है कि बुक्स क्या हैं, हमें पता है बुक्स के अंदर क्या लिखा है, राइट। तो ये जो प्ले है ये फ्यूचर में सेट किया गया है। अब यहाँ पर जो हिस्टोरियन है ना वो अपना हिस्ट्रियोस्कोप, ये क्या होता है, जिससे आप इतिहास देख पाओ, जिससे आप हिस्ट्री देख पाओ। तो यहाँ पर इस प्ले के अंदर अभी हम देखेंगे जब प्ले हमारा शुरू होगा कि कैसे एक जो हिस्टोरियन है जो आपको इतिहास <clears throat> बताते हैं, उन्होंने अपने हिस्टीरियोस्कोप से क्या करा, इतिहास दिखाना शुरू करा, ठीक है, और हमें ट्वेंटियथ सेंचुरी में लेकर गए, यानी कि जो फ्यूचर के लोग हैं उन्हें हमारी सेंचुरी में लेकर आए, ट्वेंटियथ सेंचुरी, हमसे भी एक पीछे की सेंचुरी पर लेकर गए। अब यहाँ पर क्या हुआ, जो मार्स, जो मार्स स्पेस कंट्रोल के लोग हैं ना, मार्स का जो राजा है वो है थिंक टैंक, और थिंक टैंक अपने को बहुत ज्यादा पावरफुल समझता है। देखो जो आ भी गई, पर मैं अभी नहीं दिखाऊंगी ना, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर, यहाँ पर थिंक टैंक अपने को राजा समझता है कि मैं कहीं का राजा हूं।
अब तू पकड़ लेना उसको, थप्पड़ मार दे दो। <laughs> ठीक है, तो थिंक टैंक अपने को बहुत ज्यादा शक्तिशाली समझता है। ये सारी चीजें हम लोग देखने वाले हैं। अभी के लिए आप लोग सिर्फ इतना ध्यान रखिए कि ये जो प्ले है ये फ्यूचर में सेट किया गया है, ठीक है, यानी कि इस साल में ये सेट किया गया है। और यहाँ पर लोगों को बताया जा रहा है कि कैसे ट्वेंटियथ सेंचुरी, यानी कि जो पहले की सेंचुरी है, पास्ट में मार्स वाले लोगों ने अर्थ पे हमला करने का सोचा, यानी कि मार्स का जो राजा था, जो चीफ था थिंक टैंक, उसने अर्थ पे हमला करने के लिए सोचा। और कैसे एक बुक थी मदर गूज नाम की, नर्सरी राइम्स की एक बुक थी, जिसने क्या करा, जिसने अर्थ को बचा लिया। तो ये पूरी की पूरी बात इस प्ले में बताया गया है। अब मैं कहानी को शुरू कर रही हूँ, ध्यान से सारे बच्चे इस चैप्टर को सुनना। ऑल राइट मैम, आपने क्लास इलेवेंथ के बाद रेस्ट नहीं लिया? नहीं बेटा, टाइम ही नहीं था रेस्ट लेने का, तो कैसे लेती मैं। बट कोई नहीं एवरीवन, जोश आपका कमेंट सेक्शन में कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। मुझे दिखना चाहिए कि हाँ मेरे टेंथ के बच्चे मचा रहे हैं, मेरे टेंथ के बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं। ओके, और क्लास को हमें लगातार लाइक और शेयर करते रहना है, ठीक है। जितना हम शेयर करते हैं उतना ज्यादा लोगों की नजर पड़ती है, बच्चों की नजर पड़ती है, और फिर वो भी हमारे चैनल पर आते हैं, ठीक। चलो, सो अब ये जो कहानी है ये शुरू होती है with the stage show of twenty fifth century. तो पच्चीसवीं सेंचुरी की बात है, फ्यूचर की बात हो रही है। जैसे क्लास नाइन्थ में आपका चैप्टर था द फन दे हैड, उसमें फ्यूचर की बात हो रही थी ना, बिल्कुल वैसे ही ये जो प्ले है ये फ्यूचर में है। मान लो आप लोग ट्वेंटी फिफ्थ सेंचुरी में हो, ठीक है, ट्वेंटी फिफ्थ सेंचुरी का ये पूरा का पूरा प्ले है। और इसमें एक जो हिस्टोरियन है ना, जो इतिहासकार होते हैं, वो बैठ रखा, बैठ रखी है कहाँ पर, म्यूजियम में, और वो लोगों को बता रही है मार्शियन इन्वेजन के बारे में कि कैसे एक बारी ट्वेंटियथ सेंचुरी में मार्स के लोगों ने सोचा कि हम ना अर्थ पे हमला करेंगे। अब अपनी स्टेटमेंट को प्रूव करने के लिए वो ऑडियंस को बोलती है कि हिस्टोरियोस्कोप में देखो, यानी कि एक ऐसा डिवाइस जिससे कि आप एक्चुअली में देख सकते हो कि इतिहास में क्या हुआ था, हिस्ट्री में क्या हुआ था, ठीक है। सोचो भाई, ऐसा यंत्र भी इन्होंने बना दिया, क्या बात है कि आप देख सकते हो कि इतिहास में क्या हुआ था। ऑल राइट, अब नेक्स्ट सीन में क्या हुआ, दो कैरेक्टर्स दिखाए जाते हैं। एक ना हम्टी डम्टी तो सबने देखा है, हम्टी डम्टी की शक्ल देखिए कैसी इतनी बड़ी आलू जैसी, तो वैसा ही बिल्कुल एक कैरेक्टर दिखाया जाता है जिसका नाम है थिंक टैंक। वो है मार्स का राजा, मार्स का चीफ। उसे लगता है कि उससे ज्यादा दिमागदार इस पूरी दुनिया में कोई नहीं है, ठीक है, तो वो दिखाया जाता है। और दूसरा है उसका असिस्टेंट नूडल।
अब दोनों भाई डिस्कस कर रहे हैं अपने प्लान के बारे में कि कैसे हमें अर्थ पे कब्जा करना है, है ना, अर्थ को हम लोग अपने अंडर ले लेंगे, अर्थ को हम इन्वेड कर लेंगे, ये सारी चीजें यहाँ पर चल रही हैं। They think that earth is a ridiculous planet. अब वो क्या समझ रहे हैं, वो समझ रहे हैं कि भाई जो अर्थ है ना वो बहुत ही घटिया प्लैनेट है, बहुत ही छोटा सा प्लैनेट है, वहाँ पे सारे बददिमाग लोग रहते हैं और हमें उनको अपने अंदर मतलब अपने, अ, नीचे उनको लेकर आना है, उन्हें इन्वेड करना है, हमें अपने रूल के अंडर उन्हें लेकर आना है। And they should invade earth so to establish the kind, uh, rule over the planet, कि हम अपना रूल पूरे प्लैनेट पे जमा पाए उनके भी, तो हमें अर्थ पे कब्जा करना है। तो ये थिंक टैंक और नूडल के बीच में सारी बातें चल रही हैं। अब आगे क्या हुआ, so the master think tank send one of his crew. तो क्रू यानी कि एक जो ग्रुप है, तीन लोगों के ग्रुप को वो अर्थ पे भेजता है इंस्पेक्ट करने के लिए कि जाओ देखकर आओ कि एक्चुअल में अर्थ पे चल क्या रहा है, है ना, क्योंकि अगर हमें कहीं पर भी हमला करना है तो भाई लोग हमें पता होना चाहिए ना कि दुश्मन में कितनी पावर है, तभी तो हम अपनी स्ट्रैटेजी अपनाएँगे, तभी तो हम हमला कर पाएँगे। राइट और रॉन्ग, ट्रू और फॉल्स? ट्रू, ठीक है। So the crew lands into a library. अब इनका जो क्रू है, जो लोग आए हैं मार्स से, जो एलियन आए हैं तीन लोग, उनकी जो स्पेसशिप है ना वो लाइब्रेरी में आके रुकती है। तो हमें तो पता है लाइब्रेरी क्या है, लाइब्रेरी एक ऐसी जगह है जहां पर बुक्स ही बुक्स है, राइट, बट उन्हें नहीं पता लाइब्रेरी क्या है। अब वो बहुत ज्यादा कंफ्यूज हैं because they know nothing about the items of the library. Item मतलब बुक्स। अब लाइब्रेरी में तो बेटा हर जगह किताबें हैं, हर जगह बुक्स ही बुक्स है, बट इन्हें नहीं पता। अब ये क्या कर रहे हैं, कोई बुक है यहाँ पे, ये रही, तो मान लो ये एक बुक है। अब इन्हें नहीं पता कि ये क्या है, इन्हें नहीं पता कि ये क्या है, ये कौन सी बुक है, इन्हें नहीं पता, ठीक है। सो, अभी they consulted with their master think tank. तो थिंक टैंक ऊपर स्पेस से बैठ के इनके, इनसे यू नो कनेक्ट कर पा रहे हैं, इनसे बात कर रहा है, और वो अपने मास्टर थिंक टैंक से पूछते हैं कि सर हमें ना ये समझ नहीं आ रहा कि ये आइटम क्या है, ठीक है, ये कौन सी चीज है, अपने को नहीं समझ आ रहा है। तो थिंक टैंक को ये लोग बहुत इंटेलिजेंट समझते हैं। He ask them to show the item and tells that that they are sandwiches which is a staple diet of earthlings. Earthling मतलब जो लोग अर्थ पे रहते हैं। तो वो बोलता है दिखाओ मुझे, दिखाओ। तो ये दिखाते हैं, देखो सर ये है ये। तो वो बोलता है कि अच्छा ये तो ना मुझे सैंडविच टाइप का लग रहा है, जो अर्थ वाले जो लोग हैं ना वो बहुत खाते हैं, तो ये कुछ नहीं है, तुम डरो वरो मत, ये तो बिल्कुल ही सैंडविच है। He command his crew to eat it. और इतने में वो क्या कर देता है, कमांड देता है कि चलो खाओ इसको। तो अब तीन मेंबर, नाम लिखकर बताओ फटाफट कौन से तीन मेंबर मार्स से आए थे। हाँ जी जल्दी जल्दी बताओ कौन से तीन मेंबर्स थे जो थिंक टैंक ने धरती पर अर्थ पर भेजे थे। जल्दी जल्दी बताओ भाई लोग, <coughs> कौन से तीन मेंबर्स थे।
हाँ जी, हाँ, ओमेगा, आयोटा एंड ऊप्स, है ना, ये तीन मेंबर्स आए हुए थे। तो अब क्या होता है, इन्हें कमांड करते हैं कि खाओ। अब ओमेगा क्या करता है, अपने नीचे वाले को, आयोटा को, आयोटा ऊप को। अब बेचारे ऊप को खाना पड़ता है। एंड अब वो उसको बोलते हैं कि अरे ये तो इतना ड्राई है, ये बिना किसी लिक्विड के कैसे खा लेते हैं, ये तो बिल्कुल टेस्टलेस है, इसमें तो कोई मजा ही नहीं है, है ना, कोई मजा नहीं है। अब इसका जो असिस्टेंट है नूडल, उसको पता है कि यार मैं ना कुछ गलत भी नहीं बोल सकता, मैं ऐसे भी नहीं दिखा सकता कि मेरे में थिंक टैंक से ज्यादा दिमाग है। तो वो बोलता है कि थिंक टैंक आप महान हैं, मैं बेवकूफ हूँ, बट मेरे बेवकूफ दिमाग में एक बेवकूफ सा आइडिया आया, क्या मैं आपको बता दूं? तो थिंक टैंक बोलता है हाँ हाँ बताओ। सो नूडल उसको बोलता है कि शायद ये ना कम्युनिकेशन डिवाइसेस है, जितना मैंने मूवीज में देखा है ना, शायद ये ना कम्युनिकेशन डिवाइसेस है। He on hearing this asked his crew to listen to the information. तो थिंक टैंक बोलता है हाँ मैं भी यही सोच रहा था कि ये खाने के लिए नहीं है, ये ना शायद कम्युनिकेट करने के लिए। तो वो अपने आप क्रू को क्या बोल रहा है कि इसे अपने कानों पे लगाओ, सुनने की कोशिश करो, इनसे आवाज आएगी, ऐसा बोल रहा है वो अपने क्रू को। अब they try to hear it. अब सारे लोग ऐसे दोनों किताबें ले लेकर अपने ऐसे लगा रहे कानों पर कि कहीं से तो हमें आवाज आए, कुछ तो आए, बट कोई आवाज उनको नहीं आ रही। Once again Noodle correct his master think tank that they are able to be read not hear. अब वो नूडल दोबारा बोलता है कि मैंने ना कुछ मूवीज देखी हैं, शायद इसमें ना ये पढ़ते हैं, कुछ लिखा है ये, है ना, ये शायद सुनते नहीं है, इससे आवाज नहीं आती। थिंक टैंक बोलता है हाँ मैं भी यही बता रहा था, मैं भी यही सोच रहा था। तो अब वो क्या करते हैं, पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसे कर रहे हैं, ऐसे कर रहे हैं, ऐसे कर रहे हैं, उन्हें समझ नहीं आ रहा कि क्या लिखा क्या है, करना क्या है। तो नूडल बोलता है कि हमारे जो महान लोग हैं उन्होंने तुम्हें विटामिन्स भेजे हैं, है ना, स्पेस से तुम विटामिन्स लेकर आए हो, तुम वो विटामिन्स खा लो, तुम्हारी शक्तियां, दिमाग बढ़ जाएगा, तब तुम पढ़ पाओगे। ठीक है भाई। So with the help of the vitamins provided by the chemical department of Mars, the crew try to read the book. अब वो बुक को पढ़ने की कोशिश करते हैं, तो अब उन्हें समझ में आ रहा है कि क्या लिखा हुआ है बुक के अंदर, बट उनमें इतना दिमाग नहीं कि वो मीनिंग समझ पाए, है ना, बुक में क्या लिखा है ये पता है पर मीनिंग उनको नहीं पता। So it was a book of rhymes. अब वो एक्चुअली में बेटा जी क्या था, वो एक बुक ऑफ राइम्स था, ठीक है, यानी कि वो कौन सी बुक थी, वो थी मदर गूस। कौन सी बुक थी बताओ? मदर गूस।
अब मदर गूज बुक में अलग अलग टाइप की राइम्स थी, ठीक है, अलग अलग टाइप की यहाँ पे राइम्स लिखी हुई थी, ठीक। तो अब वो क्या करते हैं, राइम्स का इस बुक में से लिटरल मतलब निकालने लगते हैं। यानी कि अगर काउस की बात है तो इन्हें लगता है कि ये तो काउस से हमला करा देंगे हमारे ऊपर। जैसे कि मैं जब आपको चैप्टर पढ़ा रही थी तब भी बताया था, हाँ हाँ जो को अभी ला रही हूँ, देख लिया मैंने, ला रही हूँ, इस, इस चैप्टर को खत्म कर दूँ, ठीक है। तो काउ से हमला करा देंगे हमारे ऊपर। तो वो क्या करते हैं, हर पोम का जो भी पोम होती है ना, वो नर्सरी राइम्स की जो होती है उसे लिटरल ले लेते हैं। अब हमें पता है नर्सरी राइम में कोई लिटरल लेने वाली बात नहीं है, वो तो राइमिंग के लिए बनाया गया है। तो वो स्पून को, फॉक को, सबको, जो जितनी भी नर्सरी राइम्स है उन्हें लगता है अरे ये जो अर्थ वाले लोग हैं ये तो बहुत एडवांस हो गए हैं, ये तो शायद काउ से हमारे पे हमला करा देंगे, राइट। अब इतने में ही एक पोम उनके सामने आती है जो है हम्टी डम्टी। हम्टी डम्टी वाली पोम उनके सामने आती है। अब हम्टी डम्टी की शक्ल कैसी है, बिल्कुल थिंक टैंक की तरह, राइट। अब ये पढ़ना शुरू करते हैं, Humpty Dumpty sat on a wall, Humpty Dumpty had a great fall. तो अब जो थिंक टैंक है वो बोलता है अरे ये तो मैं हूं, ये लोग मुझे मारना चाहते हैं, ये लोग बहुत एडवांस है, इन्होंने मेरे बारे में पता भी लगा लिया है। वो क्या बोलता है कि सारा जो मिशन है अभी के अभी रुकवा दो, क्योंकि अर्थ वाले लोग अपनी काउस को लेकर आ रहे हैं मुझे मारने के लिए, थिंक टैंक को मारने के लिए, मैं यहां से दूर भागना चाहता हूं, मिशन अबॉर्ट, मिशन अबॉर्ट। और वो ऐसे बोल के मार्स से काफी ज्यादा दूर चला जाता है और मार्स का नया रूलर बन जाता है नूडल, जिसमें एक्चुअल में थोड़ा दिमाग होता है। सो, यहाँ पर <laughs> यहाँ पर हमारा ये जो प्ले है वो खत्म होता है। तो इसलिए बोला गया है कि यहाँ पर, आ, ये जो बुक है मदर गूज, इसने क्या करा, हमारे अर्थ को बचा लिया। ठीक है बेटा जी, समझ में आया? Is it clear? Is this chapter clear? Yes और no? Can I get a yes ma'am in the comment section? हाँ जी, ठीक है। सो, अभी हम करेंगे भोली, बट भोली से पहले मैं ले आऊं जो को, क्योंकि मैंने प्रॉमिस किया था तुम लोगों को, बट ओनली फॉर वन मिनट, ठीक है। और कोई जो को नजर नहीं लगाएगा, ठीक है। ओके, जो जो इधर आओ, जो ये लो, जो ये लो, जल्दी आओ, जल्दी आओ, ये लो जो, ओ ओ ओ भाग के आ गई, इधर आओ, सब मिलना चाहते हैं। <laughs> कहाँ भाग रहे हो आप? आप कहाँ भाग रहे हो? मिल लो जल्दी, ठीक है। कोई जो को नजर नहीं लगाएगा, सब टचवुड करेंगे। ओके, हाय जो, जो वहां देखो, वहां जो, ये देखो, ये कहाँ है, ये कहाँ है जो, हो, ठीक है। सो ये रही जो, ये रही हमारी पारी पारी जो। अब थोड़े टाइम बाद ये इतनी वो हो जाएगी कि इसे गोद में नहीं लिया, तब जो नहीं देख पाओगे, ठीक है। जो हो जाएगी इतनी बड़ी कि इसे हम गुड्डू में नहीं ले पाएंगे, है ना। जो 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 <laughs> जो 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 जाओ खेली खेली कर लो। सुनो, मेरी बुक्स नहीं फाड़नी, ठीक है। अगर आपने मेरी बुक्स खाई तो आज पिटोगी क्लास के बाद, ठीक है बेटा। चलो जाओ खेलो, जाओ भग जाओ यहाँ से, दफाओ, ठीक है जी। प्रॉमिस कंप्लीटेड। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट चैप्टर पे, जो है भोली, ठीक है। अब मेरे स्टूडियो में तुमने इसे घुसा दिया है ना, अब ये देखो सारी चीजें तबाह कर देगी। अभी वो फाड़ रही है, ठीक है, वो देखो फाड़ रही है, कपड़े फाड़ रही है, सब फाड़ देगी अब ये। चलो, so let's move to the next chapter, Bholi. अब भोली एक बहुत ही प्रिय, बहुत ही प्यारा चैप्टर है जो हमने पढ़ा, और यहाँ पे हमें पता चलता है कि भाई कैसे हमें कभी भी किसी का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। बच्चों बताओ, क्या हमें किसी का मजाक उड़ाना चाहिए कभी? हम तो उसका मजाक उड़ा रहे हैं, राइट? बट जो दफा हो जा, पढ़ाने दे बेटा, तू पूरी क्लास नष्ट कर देगी। ये ले, ये ले, ये ले, ठीक है। तो हम तो मजाक उड़ा देंगे, बट सामने वाले की मानसिक स्थिति पे, सामने वाले की मेंटल स्थिति पे क्या असर पड़ रहा है हमें नहीं पता, राइट? और इसका जीता जागता एग्जाम्पल है Bholi. So the story opens up, story की शुरुआत होती है। स्टोरी की शुरुआत में बेटा जी एक छोटी सी लड़की होती है जिसका नाम होता है सुलेखा। उसको सब लोग भोली भोली बुलाते हैं। भोली क्यों बुलाते हैं? For being a simple tongue, यानी कि कोई भी इसे पागल बना देगा, ये तो किसी को कुछ नहीं बोलती, ये तो एक नंबर की डम्ब है, ठीक है। तो सब लोग उसको पागल समझते हैं और सुलेखा से उसका नाम पड़ जाता है बेटा जी Bholi. This was so because some part of her brain had got damaged due to an injury during her childhood. अब हुआ क्या था एक्चुअल में, भोली का पास्ट बताया गया है कि जब वो छोटी थी ना तो उसके दिमाग का थोड़ा सा जो हिस्सा था ना वो डैमेज हो गया था बचपन में ही। और वो डैमेज कैसे हुआ था? वो डैमेज इसलिए हुआ था क्योंकि एक बार वो सोते सोते छोटी थी, अपने बेड से गिर गई थी। तो बेड से गिरने के कारण उसका जो दिमाग है उसका थोड़ा सा पार्ट डैमेज हो गया था, ठीक है। अब उसको जैसे जैसे वो बड़ी हुई उसको हकलाने की बीमारी हो गई, शी स्टैमर्ड, है ना, क्योंकि अंडर कॉन्फिडेंट थी, सब लोग मजाक उड़ाते थे कि भाई इसको तो कुछ आता नहीं है, है ना। वो बोल भी नहीं पाई थी क्योंकि ब्रेन का एक पार्ट डैमेज हो गया, तो बोलना भी उसने बहुत लेट शुरू करा चार साल की उम्र में। तो सब लोग उसका मजाक उड़ाते थे और वो स्टैमर करने लग गई। और उसके फेस पे पॉक मार्क भी थे। पॉक मार्क मतलब ऐसे छोटे छोटे निशान थे। क्यों थे? क्योंकि उसे स्मॉल पॉक्स हो गया था जब वो दो साल की थी। अब जिसकी वजह से उसके फेस पे कहीं कहीं पर जो मार्क्स थे वो छूट गए थे।
तो सब लोग उसका बहुत मजाक उड़ाते थे और मजाक उड़ाने के कारण उसका जो कॉन्फिडेंस लेवल था ना, वो यहाँ से यहाँ आ गया था। वो पैदा बिल्कुल नॉर्मल हुई थी, बहुत सुंदर, बहुत क्यूट, बहुत प्रिय, बट पहले तो गिर गई, दिमाग का पार्ट डैमेज हो गया, बोल नहीं पाई बहुत टाइम तक, सब डम बोलने लगे। उसके बाद स्मॉल पॉक्स हो गया, फेस पे मार्क्स रह गए, सब अगली अगली बोलने लगे, स्टैमर करने लगी, जब भी कुछ बोलती बच्चे मजाक उड़ाते तो वो सोचती कि मैं चुप ही रहूं, राइट। तो ये सारी चीजें बेटा उसके साथ होने लगी। अब उसके जो पापा थे रामलाल, वो एक नंबरदार थे, यानी कि रिवेन्यू ऑफिशियल थे गांव के, टैक्स कलेक्टर होता है ना गांव का, तो वो थे उसके पापा। अब उनके तीन बेटे थे और चार बेटियां थी। तो बेटों को तो उन्होंने क्या कर दिया था, शहर में पढ़ने के लिए भेज दिया था, और भोली सबसे छोटी बेटी थी। सो रामलाल हमेशा उसकी चिंता करते रहते, क्योंकि उन्हें लगता कि इसका तो बहुत ही अगली फेस है, ये तो बिल्कुल डम्ब माइंड है, एकदम बददिमाग है ये, है ना, इससे तो कौन ही शादी करेगा। तो रामलाल को बहुत चिंता रहती। अब भोली के अंडर कॉन्फिडेंट होने का एक रीजन रामलाल और उसकी बीवी भी थे, क्योंकि माँ बाप घर पर ही उसको एक इतना गंदा फील करा रहे हैं तो उसे तो अंडर कॉन्फिडेंट फील होना ही था। अब एक दिन क्या होता है, उनके गांव में ना तहसीलदार आता है। तहसीलदार क्यों आता है? लड़कियों का पहला स्कूल, प्राइमरी स्कूल खुला होता है गांव में। अब आपको तो पता है बेटा कि पहले के ज़माने में लड़कियों को पढ़ाना लिखाना लोग नहीं करते थे। आज भी ऐसी काफ़ी जगहें हैं जहां पे लड़कियों को नहीं पढ़ाया जाता, समझा जाता है कि लड़कियां तो घर पे ही सही हैं, इनसे खाना बनवा लो, है ना, बस ये इसी के लायक है, झाड़ू पोछा करा लो इनसे, राइट। तो पहले के ज़माने में भी ऐसे ही होता था कि लड़की पैदा हो गई, सोलह सत्रह अठारह साल की हुई, कभी कभी तो चौदह पंद्रह साल की हुई, शादी कर दो, ब्याह कर दो, जाओ बच्चे पालो, आगे फलाना ढिमकाना करते रहो, ठीक है। तो अब क्या हुआ, पहला प्राइमरी स्कूल लड़कियों का खोला, जिसका उद्घाटन करने, इनॉग्रेशन करने कौन आया, तहसीलदार आया। अब भाई आगे क्या हुआ, अब ही परसुएडेड, परसुएडेड मतलब क्या होता है, कन्विंस करना, ठीक है, किसी को कन्विंस करना। तो उसने रामलाल को कन्विंस किया कि रामलाल तुम इस गांव के रिवेन्यू कलेक्टर ऑफिशियल हो, है ना, तुम सरकार के आदमी हो, सरकार ने ही ये जो स्कूल है वो खुलवाया है, तुम अपनी बेटी को स्कूल भेजोगे तो तुम्हें देखकर बाकी गांव वाले भी भेजेंगे, क्योंकि पहले के टाइम पर भेजते नहीं थे लड़कियों को स्कूल, सिर्फ लड़कों को पढ़ाना लिखाना फलाना कराना, बट लड़कियों को कहीं नहीं भेजना, ठीक है मेरी जान। तो अब उसने बोला रामलाल को कि भाई अपनी बेटियों को स्कूल भेजो। अब रामलाल फंस गया, स्कूल वो भेजना नहीं चाहता था क्योंकि सोच पिछड़ी हुई है, और मना वो कर नहीं सकता था क्योंकि वो तहसीलदार है, तहसीलदार उससे बड़ी पोस्ट पे है, तो वो फंस गया। अब रामलाल की जो बीवी थी उसने सजेस्ट किया कि देखो भोली को स्कूल भेज देते हैं। अब ये कोई अच्छे इंटेंशन से उसने सजेस्ट नहीं किया, उसका ये मानना था कि भोली तो वैसी बेकार है, इससे कौन ही शादी करेगा, ये किसी काम की नहीं है, इसे स्कूल भेज दो। बाकी लड़कियों को अगर स्कूल भेजेंगे तो कैसे शादी होगी उनकी, है ना, तो भोली को स्कूल भेज दो। Although she was against sending girls to school because no boy would marry such a girl, she reasoned that as Bholi had no chance of getting married, she could go to school. कि भोली की तो वैसे भी शादी नहीं होगी, ये तो बदसूरत है, इसमें दिमाग नहीं है, तो भोली को अपन उठाकर स्कूल में भर्ती करा देते हैं। इन द बिगिनिंग, अब शुरू शुरू में Bholi was frightened to leave her house. अब भोली को पता नहीं स्कूल कौन सी बला है, जैसे the book that save the earth में जो ओमेगा है और जो, अ, थिंक टैंक है, उन्हें नहीं पता बुक कौन सी बला है, बुक क्या है, तो वैसे ही उसे नहीं पता कि स्कूल क्या है, स्कूल क्या होता है, कभी उसने सुना ही नहीं स्कूल का नाम, तो उसे बहुत डर लग रहा था। ठीक है, उसे लग रहा था जैसे इनकी गाँव थी, अ, अ, गाँव कह रही हूँ, इनकी काव थी लक्ष्मी, है ना, उसको इन्होंने कुछ दिनों पहले बेच दिया था, तो वो सोच रही थी कि ये मुझे भी ना ऐसे बेच रहे हैं या मुझे घर से बाहर निकाल रहे हैं। बट उसने रियलाइज करा कि भाई उसे पहली बार जिंदगी में उसके बाल धोए जा रहे हैं, बालों में तेल लगाया जा रहा है, है ना, उसे ड्रेसअप किया जा रहा है, आज तक उसे कोई नई ड्रेस नहीं मिली, राइट। और ये भोली नहीं, ये बहुत सारे लोगों की स्टोरी है। हमारे देश में ऐसी काफी लड़कियां हैं जो सेम चीजों से गो थ्रू करती हैं बेचारी, राइट। सो यहाँ पर भोली को हमेशा अपनी जो बहनों की उतरन, जो कपड़े होते हैं यूज्ड, वो पहनाए जाते थे। तो अब भोली को ड्रेस व्रेस पहनाया जा रहा है, बाल वाल उसके धोए जा रहे हैं, कंघी करे जा रही है। तो तब उसको यकीन हुआ कि फाइनली शायद ये मुझे घर से तो बेटर जगह पर ही लेकर जा रहे हैं। अब वो स्कूल गई, स्कूल में उसे एक टीचर मिली जो उसकी तरफ बहुत काइंड थी। पहले स्कूल में वो नाम नहीं बोल पाई, सारी लड़कियां उस पर हंस रही हैं, तो भोली रोने लगी। बट फाइनली उसकी टीचर ने उसको थोड़ा सा मोटिवेट करा, उसे थोड़ा सा प्यार किया, है ना, तो उसे, उससे आज तक इतने प्यार से किसी ने बात नहीं करी थी। तो भोली को लगा नहीं यार, मेरी जो टीचर है ना, she is very kind and polite towards me, right. तो उसकी टीचर ने उसे एनकरेज करा कि तुम रोज स्कूल आओ, तुम पढ़ाई करो और देखना तुम कॉन्फिडेंस के साथ बोलने लगोगी। ये स्टैमर करना कोई बीमारी नहीं है कि इसका इलाज ही नहीं है, है ना, तुम देखना धीरे धीरे तुम्हारे में कॉन्फिडेंस आएगा and you can do it. अब इसकी वजह से भोली में एक होप, एक आशा की किरण आई एंड वो रोजाना स्कूल आने लगी। अब धीरे धीरे बच्चों साल बीतने लगे, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल ऐसे बीतते गए। एंड जो विलेज है वो अब एक छोटे से शहर में तब्दील हो गया और उसमें छोटी-छोटी फैसिलिटीज भी आना शुरू हो गई, जैसे कि कॉटन मिल, है ना, और सिनेमा लग गया, प्राइमरी स्कूल जो था वो अब सेकेंडरी स्कूल में बदल गया था। अब एक दिन क्या हुआ, जो भोली के पेरेंट्स है उन्होंने डिसाइड किया कि भाई भोली के लिए एक रिश्ता आया है। रिश्ता किसका है? एक उससे डबल उम्र के आदमी का रिश्ता है, एक ओल्ड सा मैन है, लंगड़ा के वो चलता है, लप्पू सा आदमी है, ठीक है, और जो कि एक विडोअर है, यानी कि उसकी पहली बीवी मर चुकी है और उसके जो बच्चे हैं वो काफी बड़े-बड़े हैं उम्र में, और उसने कोई डाउरी यानी कि कोई दहेज भी डिमांड नहीं किया। अब इतना बुढ़ा आदमी क्या दहेज डिमांड करेगा, उसको खुद को लग रहा है कि मेरे से कोई शादी कर ले वही बहुत बड़ी बात है, बट उसे नहीं पता ना कि अभी भोली के फेस पे पॉक मार्क्स वगैरह है।
So they thought it to be the best marriage proposal for their dumb daughter. तो उन्हें लगा कि भोली तो भाई बहुत ही डम्ब है, कोई और शादी करेगा नहीं, फटाफट से अपन इसका रिश्ता फिक्स कर देते हैं। अब भोली ये सारी बातें सुन रही थी, बट भोली ने ऑब्जेक्शन नहीं करा क्योंकि वो अपने माँ बाप को दुख नहीं देना चाहती थी, ठीक है। तो भाई रिश्ता फिक्स हो गया। अब जब शादी वाला दिन आया तो भाई बड़े धूमधाम से, है ना, जैसे पता नहीं पहली शादी हो रही हो, ऐसे वो दूल्हे वाले जो लड़के वाले लोग हैं वो आ रहे हैं। एंड रामलाल ये सब देख के बहुत खुश हो गया कि अरे वाह, इतने ज्यादा ताम झाम के साथ ये लोग आ रहे हैं, क्या बात है। इसकी जो बहनें हैं वो इससे चिढ़ने लगी कि भाई हमारी शादी में तो इतना कुछ शानों से हुआ नहीं और इस डम्ब औरत की शादी में देखो कैसे हो रहा है। अब द ग्रूम, ग्रूम मतलब जो दूल्हा है, उसे पता चला कि भोली के फेस पे पॉक मार्क्स हैं। कैसे? गलती से जो भोली है उसके चेहरे से घूंघट उठ गया था, राइट। जो थप्पड़ पड़ेगा, पढ़ाने दो बेटा, क्लास में डिस्टरबेंस नहीं करते हैं, ठीक है। तुम क्या करोगी अभी बुक्स का, चलो गेट आउट, ये लो जाओ उधर खेलो, ठीक है। तो जो दूल्हा है उसने देख लिया फटाफट से कि अरे इसकी शक्ल पे तो पॉक मार्क्स है, और उसने क्या करा, इस चीज का फायदा उठाया। बोलता अब तो मैं दहेज लूंगा, अब तो मैं पांच हजार रुपए लिए बिना इससे शादी करूंगा ही नहीं। अब रामलाल बेचारा बोल रहा है कि देखो जी मेरी तो बड़ी बेइज्जती हो जाएगी, है ना, मेरी तो लड़की, आ, ऐसी ही रह जाएगी, क्या लोग बोलेंगे अगर आप वापस चले जाओगे, आप प्लीज ऐसे मत करो, दो हजार रुपए में मान जाओ। बट वो मानने को तैयार ही नहीं है। वो बोल रहा है कि भाई आपको तो मुझे दहेज देना ही पड़ेगा। He demanded a sum of 5,000 rupees. Ramlal begged for mercy and even placed his turban in the Bishambar's feet, but Bishambar Nath did not agree. Bishambar किसका नाम था? दूल्हे का नाम। तो रामलाल ने अपनी पगड़ी निकाल के भी उसके कदमों में रख दी कि प्लीज आप इतना दहेज मत लो, बट वो आदमी मानने को तैयार नहीं। अब रामलाल को पैसे देने पड़े क्योंकि उसे अपनी फैमिली की इज्जत बचानी थी और अपनी जो डॉटर है उसका ब्याह भी करना था। सो, भोली से ये सब सहन नहीं हुआ एंड she refuse. Refuse मतलब मना कर देना। वो बोलती है कि मैं इतने बुढ़े ग्रीडी आदमी से, लालची आदमी से शादी नहीं कर सकती, ठीक है। People accused her of being shameless. अब तुम्हें तो पता ही है कि मोहल्ले की आंटियां कैसी होती हैं कि ये लड़की तो बड़ी बदतमीज है, हाय हाय इस लड़की की जबान देखो कितनी चल रही है, है ना, ये लड़की से लंबी तो इसकी जबान है जो चल रही है। ऐसी ऐसी बातें करती हैं औरतें, एकदम अधेड़ उम्र की औरतें होती हैं, कोई काम धंधा उन पे होता नहीं है और वो सिर्फ बैठ के दूसरों के घरों पे टिप्पणियां ही करने के लिए पैदा हुई होती हैं। तो ऐसी औरतें भोली के पीछे बातें करने लग जाती हैं, ठीक है, कि भाई देखो, हाँ ये देखो कैसे बात कर रही है, हाय हाय देख बहन कैसे बात, तो ये ऐसे ही बोलने लग जाती हैं कि भाई शेमलेस है एकदम। अब क्या होता है कि भोली उसको भी चुप करा देती है कि हाँ और बोल कर दिखाऊं, तो वो भी चुप हो जाती है कि अरे देखो ये तो हकलाती थी और ये कैसे बोल रही है। सब लोग शॉक्ड हो गए उसके मुंह से सुन के। अब वेडिंग पार्टी रिटर्न, अब जो वेडिंग पार्टी होती है यानी कि जो दूल्हे वाले होते हैं वो वापस जाते हैं, बोलती निकल यहाँ से, मेरे को नहीं करनी तुझसे शादी। The marriage ceremony ended without Bholi getting married. अब भोली की शादी होती नहीं है।
ठीक है, अब जो बाहर वो बैठे होते हैं ना अपना बैंड बाजा बारात लेकर, उन्हें लगता है कि शादी खत्म हो गई, वो बैंड बाजा बजाने लगते हैं। उन्हें नहीं पता कि अपने बेइज्जती करा के वापस बाहर आ रहे हैं। His father was surrounded by grief, तो उसके पापा को बहुत ज्यादा दुख होता है और अब बोलते हैं कि no one would marry you, कि अब भाई कोई तुमसे शादी नहीं करेगा और तू अपने फ्यूचर में क्या ही करेगी। तो भोली बोलती है कि कोई बात नहीं, मत करने दो शादी, मैं आप दोनों का ख्याल रखूंगी, यानी कि मैं मेरे पेरेंट्स का ख्याल रखूंगी जब आप बुढ़े हो जाओगे, और मैं अपनी टीचर की तरह स्कूल में पढ़ाऊंगी, मैं भी एक टीचर बनूंगी। Her teacher who was quietly watching all this felt proud of her decision. उसकी टीचर साइड में खड़े होकर ये सब देख रही थी एंड उन्हें बहुत ज्यादा प्राउड फील हो रहा था कि फाइनली भोली एक ऐसी लड़की बन गई है बच्चों जो अपने खुद के लिए एक स्टैंड जिंदगी में, लाइफ में ले सकती है। That's it everyone. सो ये था हमारा चैप्टर नंबर 8 भोली, जो मुझे लगता है आपको अच्छे से समझ में आया। और भोली ने मारी गोली किसको? उस बुढ़े बिशाम्बर नाथ को। ऑल राइट, समझ में आया भाई लोग? अब हम चलते हैं चैप्टर नंबर 7 पे, द नेकलेस। अब ये भी एक बहुत महान औरत के बारे में है जिनका नाम है मिटिल्डा। ठीक है, चले भाई, समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है कि नहीं? एक बार ही बता दो यार। देखो अगर तुम्हें मजा नहीं आ रहा फिर पढ़ाने का कोई फायदा नहीं। हाँ जी, मन लग रहा है पढ़ाई में, चैप्टर समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा भाई लोग? चैप्टर आ रहा है समझ में? मैम यू आर ओपी। <laughs> आ गई पूरी स्टोरी समझ में? ठीक है, चलो जी, अब चलते हैं द नेकलेस पे। द, द जो नेकलेस चैप्टर है ना, ये भी एक बहुत ही महान औरत के बारे में है। एसी चला लूं यार, गर्मी लग रही बहुत ज्यादा बोल बोल के मेरे को। सो, बहुत ही महान औरत है यहाँ पर जिनका नाम है मिटिल्डा। अब उन्हें लगता है कि वो कहीं की राजकुमारी हैं और उन्हें यहाँ पे सारी की सारी लग्जरी चीजें चाहिए। वो पैदा होती हैं एक मिडिल क्लास फैमिली में, क्लर्क की फैमिली में उनका जन्म होता है और वो कभी भी अपनी लाइफ से सेटिस्फाइड नहीं होती। उन्हें एक अमीर पति चाहिए होता है पर बदले में उन्हें क्लर्क ही मिल जाता है और वो बहुत अच्छा होता है, हर चीज़ पूरी करने की कोशिश करता है, बट ये औरत की जो फरमाइशें हैं ये इनको ले डूबती हैं। अब चैप्टर में हुआ क्या ये हम देखते हैं। सो भाई चैप्टर है मेटिल्डा के बारे में, ठीक है। इनके पति हैं मिस्टर लॉइजल, तो सरनेम इनका हो गया मैडम, अ, मेटिल्डा लॉइजल। और इनकी एक फ्रेंड है, बहुत ही अमीर फ्रेंड है, मैडम फॉरिएस्टर, जिससे ये अपना कंपैरिजन करती है और अपनी जिंदगी पे रोती रहती है, रोती रहती है, रोती ही रहती है।
ठीक है, चलो जी शुरू करते हैं। So Madam Matilda lived in an apartment with her husband M. Loisel and was very unhappy and unsatisfied with what life had given her. तो अब भाई इसकी फैमिली जो है वो शादी कर देती है क्योंकि उन पे दहेज वगैरह होता नहीं है देने के लिए, साफ सी बात है, ठीक है। और मेटिल्डा अपने पति के साथ एक छोटे से अपार्टमेंट में रह रही होती है और वो बहुत ही ज़्यादा अनहैप्पी होती है, अपनी लाइफ से बिल्कुल खुश नहीं होती, अनसेटिस्फाइड होती है। उसे लगता है यार ये मैं कहाँ फंस गई, मैं इसके लिए थोड़ी पैदा हुई थी, मेरे को तो एकदम लग्जूरियस लाइफ चाहिए, है ना, एकदम अमीरों की तरह मेरे को रहना है। She was unhappy with the apartment shabby walls. तो इतनी गंदी दीवारें देखकर, इतनी डल दीवारें देखकर उसे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। फर्नीचर भी ऐसी टूटा फूटा सा था, उसे बिल्कुल मजा नहीं आता था। She was also irritated by the way her husband reacted to the homemade food while she dreamt of royal dinners being served in silver dishes. अब वो क्या बोल रही है कि उसका जो पति है वो तो बेचारा उसे खुश रखने की कोशिश करता है कि अरे वाह आज तुमने इतना बढ़िया खाना बनाया ना कि बस दिल मेरा माला माल हो गया। बट ये एकदम इरिटेट हो जाती थी क्योंकि इसे चाहिए एकदम शाही खाना, इसे चाहिए कि लोग आए खाना परोसे। तो ये हमेशा अपनी ना इमेजिनरी दुनिया में जीती थी, ठीक है, कि मैं गरीब हूं पर मुझे अमीर होना है, अमीर होना है, अमीर होना है, ऐसे सोचती थी, ठीक। अब they were neither rich nor poor, तो ये एक मिडिल क्लास में आते थे, लोअर मिडिल क्लास फैमिलीज में। She had to marry a clerk. अब उसकी शादी क्लर्क से क्यों हुई? जो क्लर्क था वो कौन था, मतलब जो उसका पति था वो कौन था, वो क्लर्क था। कहाँ पे क्लर्क था? In the board of education में, ठीक है, क्योंकि उसकी फैमिली दहेज अफोर्ड नहीं कर सकती थी। अब एक उसकी फ्रेंड थी मैडम फॉरिएस्टर, जो कि बहुत अमीर थी, तो कभी भी मेटिल्डा इसके घर जाती, <clears throat> वहां से वापस आती, बहुत दिनों तक रोती ही रहती। क्यों रोती? बोल कर कि हाय वो तो कितनी अमीर है और मुझे देखो, तो हमेशा वो डिप्रेशन में ही रहती क्योंकि उससे जलती थी। So she became sad and cried for days. One day when her husband returned home from work, तो आपको पता चल गया मेटिल्डा किस टाइप की है। अब एक दिन क्या हुआ, एक दिन उसका जो पति है वो घर वापस आया, ठीक है, अपने आ, काम वाम निपटाकर, क्लर्क था वो अपना बोर्ड ऑफ एजुकेशन में जो उसका ऑफिस था वहां से काम वाम करके अपने घर आया वापस, और उसको एक इनविटेशन मिला था पार्टी का। पार्टी कहाँ थी? जो मिनिस्टर ऑफ पब्लिक इंस्ट्रक्शन है उसके घर पे एक पार्टी थी। तो मिनिस्टर के घर पे पार्टी है, इसको भी इनविटेशन मिला है, ये बड़ा खुश हो गया। ये सोचता है मेरी बीवी को तो ऐसी पार्टीज का, ऐसी लैविश पार्टीज का शौक है, मैं जाऊंगा उसे इनविटेशन दिखाऊंगा, आज तो मेरी बीवी खुश हो जाएगी, बिल्कुल बढ़िया। तो बेचारा अपने घर जाता है। अब कॉन्ट्ररी टू हिज एक्सपेक्टेशन, यानी कि कॉन्ट्ररी मतलब अपोजिट, विपरीत, जो उसने सोचा होता है, जो उसने एक्सपेक्ट किया होता है ना, उससे बिल्कुल उल्टा होता है। उसकी बीवी बोलती है मैं क्या करूं, जाऊं, मैं क्या करूं, मैं क्या करूं ये बताओ मुझे, ऐसे बोलती है उसको, ठीक है। बहुत गुस्सा हो जाती है, इरिटेट हो जाती है और ऐसे कार्ड को फेंक देती है।
बोलती है मैं क्या करूं, ना मेरे पास पहनने के लिए कपड़े ना जेवर, मैं क्या ऐसे जाऊंगी पार्टी में, उसी पे चढ़ जाती है। अब क्या होता है, उसके जो हस्बैंड है वो बोलता है भाई ऑप्शन देता है कि अरे वो पहन ले, ये पहन ले, वो पहन ले। वो बोलती है नहीं पहनना मेरे को, नहीं पहनना, मेरे को पैसे चाहिए। अब उसका पति 400 फ्रैंक्स, ये वहां की करेंसी है, तो वो बेचारा सेव कर रहा था अपने लिए गन खरीदने के लिए ताकि वो अपने दोस्तों के साथ शूटिंग पे जा पाए, ठीक है। तो वो अपने आ, जो हंटिंग के लिए पैसे बचा के रखता है, गन खरीदने के लिए, वो सारी सेविंग उठाकर अपनी पत्नी को दे देता है कि बहन तू खुश रहे, तू अपने लिए, अपने लिए कपड़े खरीद ले। After buying the dress, she was sad because she did not have jewelry to make herself look more appealing and attractive. तो ड्रेस भी खरीद के ले आई, अब वो फिर से सैड है। तो उसका पति बोल रहा है अब तो तू ड्रेस भी ले आई, अब किस बात का दुख है तेरे को? तो वो बोलती है मेरे पास ज्वेलरी नहीं है, मैं क्या ये ड्रेस ऐसी पहनकर जाऊंगी, मैं कैसे वहां पर और अट्रैक्टिव दिखूंगी? तो उसका हस्बैंड बोलता है, पहले बोलता है कि फ्लास्क की ज्वेलरी पहन ले, कुछ पहन ले, वो बंदी मानती नहीं है। फिर उसका हस्बैंड बोलता है कि तेरी वो एक रिच अमीर दोस्त है ना मैडम फॉरेस्टर, तो बोलती है हाँ है। तो बोलते तो उससे उधार ले लेना तू। तो बोलती है हाँ मुझे तो ये याद ही नहीं था। तो वो अपनी फ्रेंड के घर जाती है और पूरी सिचुएशन डिस्क्राइब करती है। तो उसकी फ्रेंड बोलती है yeah yeah sure you can take anything that you want, और अपना पूरा का पूरा कबर्ड उसको दिखा देती है कि जो भी चाहिए वो ले लो। अब मटिल्डा क्या करती है, एक ब्लैक सेटिन का बॉक्स निकालती है बड़ा सुंदर सा, उसके अंदर से एक डायमंड का नेकलेस होता है वो चूज कर लेती है। बोलती है मुझे ना ये नेकलेस चाहिए, मुझे ये नेकलेस बहुत पसंद आ रहा है, मैं पार्टी के बाद ये नेकलेस तुम्हें वापस कर जाऊंगी, ठीक है। अब ठीक है भाई, नेकलेस भी मिल गया, ड्रेस भी मिल गई, सब बढ़िया हो गया। अब क्या हो रहा है, अब वो जाते हैं मिनिस्टर की पार्टी में एंड सारे के सारे जो आदमी होते हैं, ऑल द मेन एडमायर्ड हर कि बड़ी सुंदर लग रही है, बहुत ही ज्यादा सुंदर लग रही है, है ना। अब चाहे शादीशुदा हो बट कोई सुंदर लग रहा है तो वो तो देखेंगे ही। सो यहाँ पर यही हो रहा है, all the men admired her as she was looking gorgeous in her new dress and jewellery. अब सुबह चार बजे तक वो ऐसे पार्टी की पूरी अटेंशन बनी होती है, एंजॉय कर रही होती है, नाच रही होती है। उसका पति बेचारा कमरे में सो गया होता है। तो चार बजे तक वो पार्टी में ही रहती है। By that time M Loisel यानी कि जो उसका पति होता है, डोज्ड ऑफ मतलब स्लीप, ठीक है, वो एक कमरे में सो चुका होता है, उस कमरे में और तीन आदमी भी सो रहे होते हैं, तो मतलब सारे पति लोग सो रहे होते हैं और सारी औरतें अपना बाहर एंजॉय कर रही होती हैं। अब सुबह चार बजे उन्होंने डिसाइड किया कि भाई घर चलते हैं, और उन्हें कोई भी कैरेज यानी कि कोई घोड़ा गाड़ी या कुछ भी गाड़ी नहीं मिली घर तक जाने के लिए। फाइनली थोड़ी देर वॉक करने के बाद उन्हें फटाफट से गाड़ी मिलती है जो उनको घर पे उतार देती है।
अब मेटिल्डा क्या करती है, घर पहुँचती है। अब लास्ट में वो सोचती है एक बारी जरा मैं खुद को दोबारा से शीशे के आगे निहार तो लूं। तो वो जाती है, देखती है कि ओ my God, I am looking so gorgeous, and then she is like oh my God, where is my necklace? She is like that, just like that, changed, माहौल बदल गया, जज्बात बदल गए बच्चों। सो मेटिल्डा बोलती है कि भाई नेकलेस ही नहीं है मेरे पे। एंड फिर क्या होता है, बेचारे उसके पति जो अभी अपने कपड़े चेंज ही कर रहा होता है कि भाई मैं थोड़ी देर आराम कर लूं, मुझे कल सुबह फिर ड्यूटी पे जाना है, सुबह के चार पाँच छः बज रहे हैं, वो बेचारा दोबारा से अपने कपड़े पहनता है सारे के सारे और निकल जाता है नेकलेस को ढूँढने। अब वो बेचारा पुलिस स्टेशन जाता है, कैब ऑफिसेस जाता है, न्यूज़पेपर में एडवर्टीजमेंट तक दे देता है कि भाई जो हमें नेकलेस देगा हम उसको रिवॉर्ड देंगे कुछ, है ना। सो मीनवाइल वो अपनी बीवी को बोलता है कि तुम अपनी फ्रेंड को एक लेटर लिख दो कि नेकलेस का जो हुक है ना वो टूट गया है और हम रिपेयरिंग के लिए वो दे रखा है, आएगा तो हम लौटा देंगे, ताकि हमें थोड़ा सा टाइम मिल जाए नेकलेस को ढूँढने का, ठीक है। अब आगे क्या होता है, आफ्टर अ वीक, एक हफ्ता हो जाता है, नेकलेस कहीं से मिलता ही नहीं है। अब उनके सारे होप की धज्जियाँ उड़ जाती है, बोलते हैं अबे यार नेकलेस तो खो गया, अब क्या करें। They decided to replace it. अब वो सोचते हैं हम एक काम करते हैं, रिप्लेस कर देते हैं सिमिलर वन, सिमिलर वन मतलब सेम से नेकलेस से अपन इसको रिप्लेस कर देते हैं। अब उन्हें एक नेकलेस मिलता है, जगह जगह वो लोग यू नो धक्के खाते हैं, सेम नेकलेस ढूंढते हैं, एक जगह उन्हें सेम नेकलेस मिलता है, थर्टी सिक्स थाउजेंड फ्रांस। सोचो चार सौ फ्रांस देते हुए उसका हाल क्या हो रहा था, है ना, और थर्टी सिक्स थाउजेंड का एक डायमंड नेकलेस उन्हें मिल गया है। All right ma'am, you need a TV show. यार तुम लोग ऐसे क्यों बोलते हो यार, ठीक है। So fortunately M Loisel had inherited eighteen thousand francs from his father. तो जो उसकी भैया पूरे जीवन की यू नो पूंजी होती है एकदम, उसके पापा जो उसके लिए छोड़ के गए होते हैं, तो अठारह हजार फ्रांस उसके पास होते हैं, ऐसे बिल्कुल पड़े होते हैं। एंड रेस्ट उसने क्या किया, उधार ले लिया। अब उधार चुकाते चुकाते बच्चों दस साल लग गए उनको। अब इस दस साल में ना उनकी लाइफ चेंज हो गई। भाई बोलते हैं किसी से कभी उधार मत लो, क्योंकि फिर उतना उधार दो, ब्याज, ब्याज दो, फलाना दो, है ना। ये बैंक वाले भी लोन, अ, देने आ जाते हैं, लोन ले लो, लोन ले लो, एक बारी इनसे लोन ले लो फिर ये तुम्हारी जिंदगी नरक कर देंगे, है ना। बोलते ब्याज उस पर जोड़ते जाएँगे, पता नहीं इतना तो लोन नहीं होता जितना ये ब्याज जोड़ देते, दिमाग खराब कर देते हैं बिल्कुल। सो भाई ठीक है, दस साल लग गए, उनकी पूरी जिंदगी चेंज हो गई। अब जिस अपार्टमेंट में वो रहते थे उससे और छोटे घर में उन्हें शिफ्ट होना पड़ा। जो काम वाली आती थी, जो मेड आती थी, उसको हटाना पड़ा। सारे काम अब मटिल्डा ही कर रही है, जो खुद को हूर की परी समझती थी ना कि मैं तो नीचे सब्जी लेने नहीं जाऊँगी, ओ माय गॉड मेरे हाथ खराब हो जाएँगे, मेरी रेप्यूटेशन खराब हो जाएगी। अब वो क्या कर रही है, अब वो सब्जी भी ले रही है, सब्जी वाले से बहस भी कर रही है कि दो रुपए कम कर मेरे, है ना। अब वो बाल्टी लेकर हाँ, चढ़ भी रही है ऊपर, आ भी रही है कि ओ माय गॉड हाँ थक गई। अब उसके जो हाथ है ना एकदम सख्त हो गए, ठीक है, वो जैसे होते हैं ना, जैसे हमारी मम्मियों के होते हैं, मोहल्ले की मम्मियों के होते हैं ना, बिल्कुल सख्त, थप्पड़ मारे कान सुन हो जाए, बिल्कुल वैसा हाथ हो गया काम कर करके अब उसका। तो भाई मेटिल्डा खाना भी बना रही है, कपड़े भी खुद ही ढूंढ धो रही है, यहाँ तक कि उसका जो पति है उसको भी एक से ज़्यादा नौकरियां करनी पड़ रही है, नाइट शिफ्ट, ये शिफ्ट, फलाना शिफ्ट, ताकि जो उधार है ना वो किसी तरह भैया चुका दे बस, ठीक है। चलो भाई अब आगे क्या हुआ, अब इतने सालों में जो मैडम लॉइजल है वो बिल्कुल बुढ़ी दिखने लगती है, क्योंकि ऑब्वियसली जब आप घर का काम, अब एक ही काम हो सकता है, नहीं तो आप खुद को संवार लो और नहीं तो फिर आप वो कर लो, क्या कर लो, घर के काम कर लो। अब मेरे को देख लो, जब मैं किसी और प्लेटफॉर्म पे पढ़ाती थी मेरे पास थोड़ा बहुत टाइम फिर भी होता था, तो कभी-कभी मैं बहुत ही सुंदर बन के जाती थी ऑफिस, कभी-कभी नहीं हर बार ही, मतलब कभी-कभी तो मैं झल्ली बन के जाती, वरना मैं बड़ी सुंदर बन के जाती थी ऑफिस रोजाना, ठीक है। क्लास में भी बच्चे तारीफ, मैम आज तो बड़े क्यूट लग रहे हो, मैम आज तो बहुत सुंदर, मैम क्या बात है क्या। अब जब से मैंने अपना चैनल खोल लिया है मेरे को नहीं मिलता रद्दी भर का भी टाइम, क्योंकि यहाँ मेरे को ऑब्वियसली अपना चैनल एक जॉब है, उसके बाद एक दूसरी जॉब करनी पड़ती है खुद का घर चलाने के लिए, तो भैया अब नहीं मिलता संवरने का टाइम, तो अच्छा क्लास का टाइम हो गया, बाल बांधे, पहने कपड़े और चलो भैया कुछ भी, राइट। तो मतलब जब बंदा मेहनत करता है उसे नहीं मिलता किसी और चीज़ के लिए टाइम कि वो मैनिक्योर करा ले और वो सज ले और वो धज ले, ठीक है भाई। तो अब क्या हुआ, बुढ़ी दिखने लग गई, बाल ऐसी बंधे हुए हैं बिल्कुल, ठीक है, उसकी जो वॉइस है वो अब लाउड हो गई है, जैसे मेरी हो गई है। जब मैं मेरे घर में जाती हूँ नॉर्मल बात करती हूँ तो मेरे घर वाले बोलते हैं कि चिल्ला क्यों रही है, तुझे लड़का नहीं मिलेगा, क्या कर रही है। तो मैं उन्हें समझाती हूँ कि देखो ये मेरी ओरिजिनल वॉइस बन गई है क्लासेस में ऐसी चीख चीख कर, क्योंकि क्लास में आप सॉफ्ट आवाज़ में बात नहीं कर सकते, बच्चे भाग जाते हैं, उन्हें लगता है इस मैम की बस की कुछ नहीं है। तो ऐसे सब मुझे उन्हें समझाना पड़ता है बच्चों। अब आगे क्या हुआ, तो वो एक नॉर्मल पर्सन बन गई, यानी कि वो हूर की परी से बिल्कुल नॉर्मल पर्सन बन गई है इन दस सालों में। अब अब वो ग्रोसरी स्टोर भी जाती है बास्केट लेके, ठीक है, वहां पे जाके बार्गेनिंग भी करती है, फ्रूट्स भी खरीद के लाती है, सारी चीजें अब वो खुद ही करती है। अब एक दिन क्या हुआ, जब दस साल में उनका जो पूरा का पूरा लोन था वो उतर गया, एक दिन वो पार्क में अपनी जो फ्रेंड है जीन मैडम फॉरेस्टर, उससे मिलती है। वो देखती है कि अभी भी ये तो इतनी सुंदर लग रही है, इसके पास एक बच्चा भी है, बड़ी चिढ़ जाती है उसको देख के, बोलती है इस औरत की वजह से आज मेरा ये हाल हुआ है। And decided to tell her the truth. अब वो बोलती है कि अब तो मैं इसे सच बता ही सकती हूँ कि तेरी वजह से मेरी ये हालत हुई है, है ना, अब तो मैंने इसका नेकलेस लौटा दिया, अब किस बात का डरना।
और वो बोलती है कि तू इनडायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल है। तो मैडम फॉरेस्टर तो उसे पहचान ही नहीं पाती, बोलती है एक्सक्यूज मी आप कौन और आपको मेरा पहला नाम कैसे पता है, who the hell are you, ऐसे पूछती हो। तो वो फिर बाद में बोलती है अच्छा ओ my god, oh my dear Matilda, ये तुमने अपना क्या हाल बना लिया। तो मेटिल्डा बोलती है कि ये सब तेरी वजह से हुआ है, ठीक है। और वो बताती है उसे कि कैसे मैंने तेरा जो नेकलेस था बहन वो खो गया था, और फिर उसके लिए हमने लोन लिया छत्तीस हजार का, है ना, और फिर दस साल हो गए हमें चुकाते चुकाते। तो ये सब बोल के जो जीन है वो मेटिल्डा को बताती है कि ओ माय गॉड, वो हाथ पकड़ लेती है, उसे बहुत दुख फील होता है। वो बोलती है बहन काश तूने मुझे ये सच पहले बता दिया होता, क्योंकि वो तो आर्टिफिशियल था, वो तो नेकलेस ही नकली था, है ना, उसकी कीमत तो पाँच सौ से ज्यादा थी नहीं, तो छत्तीस हजार रुपए से दस साल से धक्के खा रही है। और यहीं पर बच्चों हमारा जो चैप्टर है वो बिल्कुल समाप्त होता है। समझ में आया भाई लोग? एम आई क्लियर? चले नेक्स्ट चैप्टर पे, the making of a scientist. हाँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे एक वीडियो मैं जरूर बनाऊंगी, मैंने आधे चैप्टर की तो बना भी रखी है, हाफ ईयरली के समय मैंने बनाई थी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे वीडियो। आधे जो चैप्टर्स है, जो पांच चैप्टर्स है ना शुरू के, उन पे मैंने बना रखी है, जो बाकी के चार है उन पे मैं बना दूंगी, ठीक है। क्लियर? चलो जी आगे चलते हैं the making of a scientist पे। अब ये जो चैप्टर है ना ये रिचर्ड ई ब्राइट के बारे में है, ठीक है। रिचर्ड ई ब्राइट के बारे में बच्चा पार्टी, ये हमारा पूरा का पूरा चैप्टर है, बहुत ही फेमस साइंटिस्ट है। अब उनकी मम्मी उन्हें रिची बुलाया करती थी, ठीक है, और ये अपने बचपन से ही बहुत क्यूरियस थे। क्यूरियस मतलब चीज़ों को जानने में इंटरेस्ट लेते थे। अब जैसे हमारे घर के बच्चे हैं, उन्हें दो थप्पड़ मार के उनके अंदर की क्यूरियोसिटी जगानी पड़ती है कि बेटा पढ़ ले, पढ़ ले बेटा पढ़ ले, ये एक्स की वैल्यू ढूंढ ले। बोलता अबे यार, मैंने कहा बेटा पढ़ो, बट उनके अंदर पहले से ही ये क्यूरियोसिटी थी, ठीक है। अभी He had started collecting butterflies in his childhood, and when he was 2 years old, he had already collected all the 25 species found near his hometown. तो उन्हें इतना ज़्यादा इंटरेस्ट था अपने आसपास की चीज़ों में, चीज़ों को कलेक्ट करने का, कि उन्होंने सारी की सारी जो उनके होम टाउन के आसपास जितनी भी 25 टाइप्स की बटरफ्लाई, अ, उड़ती थी ना, वो उन्होंने कलेक्ट कर ली थी। अब ही thought it to be an end of butterfly collection. तो उन्होंने इसको एंड समझा था कि ठीक है मैंने तो कलेक्ट कर ली, हो गया। बट एक दिन क्या हुआ, उनकी मम्मी एक बुक लाई, बुक का नाम आपको बोर्ड के एग्जाम के लिए याद रखना है, ठीक है। तो उनकी मम्मी एक बुक लाई जिसका नाम है the travel of monarch X. अब इस बुक ने ना उनका जो जीवन है वो चेंज कर दिया, जीवन बदल दिया। This was a turning point in his life. And उन्हें क्या हुआ, उनमें उन्हें ना इस बुक के जरिए साइंस में, विज्ञान में काफी ज्यादा इंटरेस्ट आ गया। उन्हें बचपन से ही शौक था अलग-अलग टाइप की बुक्स पढ़ने का, चीजों को कलेक्ट करने का, कॉइन्स को कलेक्ट करने का, डिबेट करने का, बहुत सारी चीजों का शौक था। बट उन्हें विज्ञान में अब इंटरेस्ट आने लगा। अब इस बुक के अंत में ना लिखा हुआ था कि हम लोग एक रिसर्च कर रहे हैं बटरफ्लाइज के ऊपर, ठीक है, जो तितलियां हैं उसके ऊपर हम एक रिसर्च कर रहे हैं और अगर आप भी हमारे इस रिसर्च में हेल्प करना चाहते तो हमें लिखकर भेजिए। तो इनकी मम्मा ने लिखकर भेजा कि हाँ हम आपकी हेल्प करना चाहते हैं। तो इन्हें बताया गया कि कैसे आपको बटरफ्लाइज को टैग करना है, यानी कि कोई भी बटरफ्लाई मिले तो उस पर टैग करना है एंड उसे छोड़ देना है। हम माइग्रेशन देखना चाहते हैं कि बटरफ्लाई कितनी दूर तक जाएगी। देन उसके बाद उन्होंने ये काम काफी सालों तक करा, फिर उन्हें मजा नहीं आया तो उन्होंने इस काम को छोड़ दिया। अब क्या हुआ, काउंटी साइंस फेयर यानी कि एक स्टेट लेवल साइंस फेयर होता है, वहां पर इन्होंने पार्टिसिपेट करा एंड ये हार गए। ये हार गए। ऐसा नहीं है कि सक्सेस इनके दरवाजे पे खड़ी थी कि नॉक करो कामयाबी आई है, नहीं, ये हार गए। अब ये हारे क्यों? क्योंकि बाकी सबने, जितने लोग जीते थे ना, उन्होंने कुछ रियल एक्सपेरिमेंट करा, राइट, बट इन्होंने केवल फ्रॉग का टिश्यू दिखा दिया था माइक्रोस्कोप से। तो अब इन्हें समझ में आया, इन्हें बुरा भी लगा कि मैं हार गया, बट इन्हें समझ में आया कि मैं क्यों हारा। जैसे मैं आप लोगों को भी बोलती हूँ, अगर आप कभी लाइफ में हार जाओ तो समझो कि आप क्यों हारे, ये नहीं कि आप एक बात पकड़ के रोते रहो रोते रहो रोते रहो, ठीक है। चलो जी, तो अब क्या हुआ, he was sad but also understood कि उन्हें जीतने के लिए किसी रियल एक्सपेरिमेंट करने की जरूरत है। ये नहीं कि वो मॉडल बना के ले जाए। जैसे हमारे स्कूल वाले हमें हॉलीडे होमवर्क दे देते हैं, मेरे स्कूल वाले मेरे को हॉलीडे होमवर्क देते थे सोलार सिस्टम बना के लाओ। अब सोलार सिस्टम बनाने के लिए मुझे पहले सौ रुपए की बॉल्स खरीदनी पड़ती थी, छोटी छोटी अलग अलग मार्बल्स की, फिर उन्हें काटो, फिर थर्माकोल लाओ, फिर उस पर पेस्ट करो, फिर उस पर ऐसे ब्लैक स्केच पेन से लाइनें ड्रॉ करो, और फिर मैम बोलती थी वेरी गुड, और वो मॉडल हम लोग तोड़ के घर ले आते थे। तो इसका कोई लॉजिक नहीं है, ठीक है। तो वो समझ गए कि मॉडल से काम नहीं चलेगा, मुझे कुछ रियल एक्सपेरिमेंट करके दिखाना पड़ेगा। तो अब जो डॉक्टर फ्रेडरिक थे, यानी कि याद है वो जो बुक के पीछे लिखा हुआ था कि आप हमें लिख के भेजो, हम एक रिसर्च कर रहे हैं माइग्रेशन के ऊपर, वो डॉक्टर फ्रेडरिक ही थे। तो डॉक्टर फ्रेडरिक को उन्होंने लिखकर भेजा यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो में कि मुझे ना कुछ आइडियाज चाहिए कि मैं किन किन चीज़ों पे रियल एक्सपेरिमेंट कर सकता हूँ। तो उन्होंने बहुत सारी उन्हें लिस्ट भेज दी कि तुम इन इन चीज़ों पे बटरफ्लाई के ऊपर रियल एक्सपेरिमेंट कर सकते हो।
He stayed busy during his high school working on the long list sent to him by Dr. Frederick. तो अब वो बहुत बिजी रहे अपने हाई स्कूल के दौरान, हर रियल एक्सपेरिमेंट को वो ट्राई किया करते थे। अब अगले साल फिर से फेयर हुआ। अब उन्होंने क्या करा, उन्होंने अपना टॉपिक क्या चूज करा कि एक वायरल डिसीज है जिससे कि मोनार्क कैटरपिलर्स ना मर जाते हैं। ये रिसर्च उन्होंने शुरू करा। अब he thought that the reason for this could be a beetle, so he started raising caterpillar in the presence of beetle but could not get any result. कहने की क्या बात है कि जो मोनार्क एक टाइप की बटरफ्लाई है कि इनके जो कैटरपिलर है ना वो मर जाते हैं, और इसका शायद, आ, जो रीजन है ना वो क्या है, वो है एक इंसेक्ट बीटल। तो इन्होंने बीटल की प्रेजेंस में बटरफ्लाइज को पालना शुरू करा, बट कुछ रिजल्ट नहीं निकला। बट इन्होंने क्या करा, अपने फेयर में बताया कि एटलीस्ट इन्होंने ये एक्सपेरिमेंट ट्राई तो करा, राइट। तो इनके प्रोजेक्ट को प्राइज मिला। फिर अगले साल इन्होंने एक्सपेरिमेंट करा कि जो विजरॉय बटरफ्लाइज है वो मोनार्क बटरफ्लाइज को कॉपी करती हैं। अब ये क्वेश्चन बोर्ड के पेपर में भी आता है। क्या आता है कि भाई विजरॉय बटरफ्लाइज मोनार्क बटरफ्लाई को कॉपी क्यों करती है, ये बताइए आप लोग। तो इसका रीजन क्या है? इसका रीजन है कि जो मोनार्क बटरफ्लाइज है ना उनका टेस्ट बड़ा बेकार होता है, तो कोई उन्हें खाता नहीं है। बट विजरॉय बटरफ्लाई का टेस्ट अच्छा होता है, उन्हें खा जाते हैं। तो विजरॉय बटरफ्लाई मोनार्क को कॉपी करती है ताकि भाई हम भी उन्हीं की तरह दिखे और हमारी जान बच जाए, कोई हमें खाए ना। तो ये उन्होंने एक्सपेरिमेंट अपना यू नो अपना जो रिसर्च था वो दिखाया एंड उन्हें प्राइज मिला, वो प्राइज को जीते। देन उन्होंने अपनी रिसर्च शुरू करी कि ये भी, ये भी क्वेश्चन बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है बोर्ड के एग्जाम के लिए कि जो 12 गोल्डन स्पॉट होती है ना मोनार्क प्यूपा पे, वो क्यों होती है। अब आपने देखा होगा अगर एक बटरफ्लाई है ऐसे तो यहाँ पर ना स्पॉट्स होते हैं। अब वो क्यों है? लोगों को लगता है वो एमी है, डेकोरेटिव पर्पस के लिए है, ऑर्नामेंटल पर्पस के लिए है, राइट। बट उन्होंने क्या बोला, उन्होंने बोला कि ऐसा नहीं है, ठीक है। ये जो 12 स्पॉट्स है ना ये बहुत ज्यादा जरूरी है एक्चुअल में बटरफ्लाई को कंप्लीटली ग्रोथ मिलने के लिए, डेवलप होने के लिए। ये इन्होंने प्रूफ किया। अब इन्होंने क्या बोला कि ये जो 12 गोल्ड स्पॉट्स है ना ये एक हार्मोन को रिलीज करते हैं, और ये जो हार्मोन है ना ये क्या करता है, बटरफ्लाई की फुल ग्रोथ में हेल्प करता है, ठीक है। ये इन्होंने अपनी एक्सप्लेनेशन दी। नाउ <coughs> अब क्या हुआ, ये ऐसी रिसर्च काफी ज्यादा करते रहे, करते रहे, करते रहे। He got a chance to work and found the chemical structure of the hormone in the gold spots. अब इन्होंने अपनी इसी रिसर्च को आगे बढ़ाया और इन्हें एक चांस मिला क्या करने का, कि इसका केमिकल स्ट्रक्चर क्या होता है ये पता लगाने का। देखो इस चैप्टर में ना थोड़ा सा साइंस है, बट आपको साइंस की तरफ डेविएट नहीं होना है क्योंकि इंग्लिश का चैप्टर है, तो आपको ऊपर ऊपर से समझनी है चीजों को, ठीक है। तो <clears throat> आगे क्या हुआ, एक दिन जब ये केमिकल स्ट्रक्चर की फोटो देख रहे थे तो इन्होंने लाइफ का सबसे बड़ा पजल सॉल्व कर दिया। वो क्या था, इन्हें पता चला कि how a cell blueprints its DNA. It was a big breakthrough and was published in a magazine. तो डीएनए <clears throat> के ऊपर इन्होंने जो सेल की थ्योरी है, है ना, सेल वाली थ्योरी आप सबको पता है, तो जो सेल की थ्योरी है वो इन्होंने पता लगाई और ये बहुत ही बड़ा कदम था विज्ञान में, राइट। और ये पब्लिश किया गया एक मैगजीन में। अगर आपको ये चैप्टर लाइन बाय लाइन समझना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आप पूरी वीडियो का भी लिंक है, आप लोग ले सकते हो और लाइन बाय लाइन समझ सकते हो। अब ऐसे ही इनका बहुत ज़्यादा नाम हो गया क्योंकि हाउ सेल वर्क, है ना, सेल की जो थ्योरी थी इन्होंने पता लगाई। कैसे पता लगाई, बटरफ्लाइज की रिसर्च करते करते ही इन्हें पता चला, तो इनका बहुत नाम हो गया। इनके और भी बहुत सारे इंटरेस्ट थे और सोशल स्टडीज के जो टीचर थे ना उन्हें ये बहुत पसंद करते थे। तो इनके सोशल स्टडी टीचर इनको बहुत ज़्यादा नए नए आइडियाज़ भी देते थे और ये डिबेट करने में भी अच्छे थे, पब्लिक स्पीकिंग में भी अच्छे थे। तो इनके टीचर बताते हैं कि ऐसा नहीं है कि ये केवल एक ही चीज़ करते थे, बहुत सारी चीज़ें करते थे, मल्टीटास्किंग। एंड ये कभी भी जीतना for the sake of winning नहीं चाहते थे कि मेरा नाम हो, मुझे वाहवाही मिले, इसलिए नहीं जीतना चाहते थे। थ्री इडियट्स के आमिर खान की तरह थे, है ना, कि कुछ पर्पस होना चाहिए, कुछ सीखना चाहिए लाइफ में। So he wanted to be the best at whatever he do. तो चैप्टर के अंदर दिखाया गया है, ये क्वेश्चन आ जाता है बोर्ड एग्जाम में कि अगर आप में क्यूरियोसिटी है, एक अच्छा माइंड है और आप में विल है, यानी कि आप में चाह है कि आपको जीतना है राइट रीजंस के लिए, तो ये सारी क्वालिटीज है एक अच्छा साइंटिस्ट बनने के लिए। तो बोर्ड के एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि what are the qualities that are required to be a good scientist. तो आपको लिखना है कि right amount of curiosity, a bright mind and the will to win for right reason. कुछ लोग जीतना चाहते हैं दूसरों को हराने के लिए, कुछ लोग जीतना चाहते हैं अपना नाम बनाने के लिए, डिफरेंस है, ठीक है। His mother also played a big role. अब क्योंकि इनके पापा की डेथ हो गई थी तो इनकी मम्मा ने भी बहुत बड़ा रोल इनकी लाइफ में प्ले करा है, इन्हें हमेशा सपोर्ट करा है। और इस बुक से ही सारी चीजें शुरू हुई, क्योंकि इस बुक से ही इनका जो इंटरेस्ट था वो साइंस में बढ़ना शुरू हुआ। ठीक है गाइस, तो ये चैप्टर मुझे ऐसा लगता है कि सारे बच्चों को एक बार डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन जरूर देखनी चाहिए, क्योंकि ये चैप्टर टेंथ के बच्चों को थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगता है। ठीक है, तो प्लीज मैंने ये लाइन बाय लाइन पढ़ा रखा है, एक एक लाइन बच्चों को समझाई है मैंने, बहुत डिटेल में साइंस भी समझाया है। तो प्लीज आप पे टाइम हो या ना हो तो टाइम निकाल के प्लीज आप इस चैप्टर को देखिए, आपको playlist में मिल जाएगा।
अब हम चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर पे, जो कि है हमारा footprints without feet chapter. Are you guys ready? हाँ भाई तैयार हो? Chapter number 5 footprints without feet. चलें आगे बढ़े। ये चैप्टर भी भाई अपने आप में महान है एकदम, है ना। इस चैप्टर की भी कोई बात नहीं। अब इस पे तो एक नॉवल भी है इनविजिबल मैन करके। जब मैं class 10th में थी ना तो हमें ये नॉवल लगवा रखी थी, इनविजिबल मैन स्पेशली लगवाई गई थी हमें ये नॉवल, ठीक है। मुझे नहीं पता आपके स्कूल में लगवाई गई है कि नहीं, बट कभी ऐसे छुट्टियां वुट्टियां पड़े ना तो नॉवल पूरी ज़रूर पढ़ना, मज़ा आएगा। तो उस नॉवल का एक छोटा सा पार्ट आपको चैप्टर में दे रखा है, कहानी इससे भी आगे तक है जो आपको नॉवल में मिलेगी, ठीक है। तो शुरू करते हैं हम लोग Footprints Without Feet से। भाई जिसे नींद आ रही है वो जाके सो जाओ, उसे हम रोक नहीं सकते। जिसको नींद आ रही है ज़बरदस्ती पढ़ के कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि मैं अगर बोल भी दूँ कि नहीं बेटा बैठे रहो बैठे रहो तो कोई फ़ायदा नहीं है उसका, क्योंकि मैं वही हूँ जो तुम्हें गाइडेंस में बोलती हूँ कि तुम तब पढ़ो जब तुम्हारा मन हो, क्योंकि तब तुम्हें ज़्यादा समझ में आएगा। अगर आपका मन नहीं है, आपको नींद आ रही है, आप जाके सो सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। चलो जी Footprints Without Feet पे चलते हैं। अब कहानी शुरू होती है लंदन में। अब लंदन में दो लड़के हैं और वो यूं देख रहे हैं और यूं चल रहे हैं ऐसे। अब वो देख किसको रहे हैं, किसको देख रहे हैं? इनको। वो बोल रहे हैं अरे यार ये पैरों के निशान किसके हैं? आदमी नहीं दिख रहा, खाली कौन दिख रहा है? पैरों के निशान दिख रहे हैं। भाई मेरे जैसा बंदा हो मैं कभी पीछे ना जाऊं, क्योंकि मुझे बहुत डर लगता है, मैं एक डरपोक हूं, तो मैं तो कभी ना जाऊं। बट ये लोग इसका पीछा कर रहे हैं। So the two boys were surprised, क्योंकि उन्हें मडी इम्प्रिंट्स, मडी क्या होता है, किसी के पैर जैसे मिट्टी में पड़ गए हो और फिर चप्पल तो पहनी नहीं है तभी तो ऐसे पैरों के निशान दिख रहे हैं, तो वो उनको दिखाई दे रहे हैं। अब ये क्या हो रहा है, बिल्कुल फ्रेश है, ऐसा लग रहा है कोई नंगे पाँव है और एक के बाद एक के बाद पैरों के निशान आ रहे हैं। तो बॉयज क्या करते हैं, उन्हें फॉलो करते हैं। अब जैसे जैसे वो आगे जा रहे हैं ना, अब अगर मैं अपने पैर मिट्टी में धंसा लूं और ऐसे नंगे पैर चलती जाऊं तो कहीं पर जाकर तो वो मिट्टी हट जाएगी ना पैरों से, पैरों के निशान बनना खत्म हो जाएंगे। तो वैसे ही हुआ और पैरों के निशान गायब हो गए। अब मिस्ट्री इसके पीछे बहुत सिंपल है, पैरों के निशान है ग्रिफिन के। ग्रिफिन कौन है? एक साइंटिस्ट, एक पागल साइंटिस्ट। मतलब वैसे वो बहुत ब्रिलियंट है क्योंकि उसने वो कर दिखाया जो किसी ने नहीं करा। पागल वो इस सेंस में है कि वो कुछ भी कर रहा है लाइफ में, ठीक है। तो अभी उसने डिस्कवर किया है कि कैसे हमें ह्यूमन बॉडी को ट्रांसपेरेंट बनाना है। जैसे ग्लास होता है ना ट्रांसपेरेंट एकदम, आप देख सकते हो, मतलब ह्यूमन बॉडी भी ट्रांसपेरेंट बन गई है। वैसे है, मान लो यहाँ पर कोई खड़ा है, मैं ऐसे करूंगी तो ओ मुझे लगेगा, बट मुझे दिख नहीं रहा कौन है। इनविजिबल कर लिया उसने अपनी ह्यूमन बॉडी को। अब आगे क्या हुआ, ग्रिफिन एक बहुत ही महान साइंटिस्ट है, ये पेपर में आता है, बोर्ड के एग्जाम के लिए जरूरी है। He is a great scientist. क्यों है ग्रेट साइंटिस्ट? भाई उसने इतनी बड़ी खोज करी, डिस्कवरी करी, बट वो बहुत वियर्ड है, एक्सेंट्रिक है, यानी कि बहुत अजीब सा साइंटिस्ट है। अब उसने क्या करे, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करे ये प्रूव करने के लिए कि ह्यूमन बॉडी को इनविजिबल बनाया जा सकता है। इन दी एंड उसने कुछ ड्रग्स यानी कि कुछ दवाइयां खा ली और उसकी बॉडी फाइनली इनविजिबल यानी कि ट्रांसपेरेंट बन गई। अब कहने को तो वो है, वो भूत नहीं है कि मैं ऐसे करूं तो मेरा हाथ उसके आर पार हो जाए, नहीं, मुझे लगेगा बट वो मुझे दिखेगा नहीं, ठीक है। अब he was a lawless person. Lawless मतलब जो कानून का पालन नहीं करता। ये क्वेश्चन भी बोर्ड के पेपर में आता है कि वो एक लॉलेस पर्सन है, आप बताइए क्यों। तो आपको उसके सारे जो भी उसने कांड किए हैं ना, जो वो अभी आगे करेगा, वो सब आपको पेपर में लिख कर आना है। अब नंबर वन उसने क्या करा, उसका जो लैंडलॉर्ड था जिसके यहाँ वो किराए पे रहता था ना, वो उसको बिल्कुल पसंद नहीं करता था, ठीक है, क्योंकि उसे लगता था बड़ा अजीब आदमी है, हर बात पे गुस्सा हो जाता है, शॉर्ट टेम्पर्ड आदमी है। तो उसका लैंडलॉर्ड उसे घर से निकालना चाहता था। तो ग्रिफिन ने क्या करा, खुद तो वो इनविजिबल हो गया, इजेक्ट मतलब निकालना चाहता था उसे घर से। अब रिवेंज, बदले में ग्रिफिन निकल गया घर से और घर में आग लगा दी, उसके पूरे घर में ही आग लगा दी और खुद भाग गया। अब देखो एक बात सुनो, लंदन में जनवरी का टाइम है, ठंड बढ़ रही है और इनविजिबल अगर उसे होना है उसे अपने कपड़े उतारने पड़ेंगे, वरना ऐसे बॉडी तो इनविजिबल हो गई बट जहां जहां पर कपड़े हैं, मान लो मैंने ग्लव्स पहने हैं तो ग्लव्स तो खाली दिखेगा ना, है ना, ग्लव्स तो दिखेगा। तो अभी अगर उसे वो चाहता है कि कोई बिल्कुल ही ना दिखो तो उसे अपने कपड़े उतारने पड़ेंगे, तो वो कपड़े उतार के भाग गया एकदम से, ठीक है। अब ग्रिफिन को अपने सारे कपड़े उतारने पड़े ऑब्वियसली। अब वो एक होमलेस वॉन्डरर है। होमलेस वॉन्डरर मतलब ना तो उसके पास घर है, और वॉन्डरर मतलब एक इधर से उधर दर बदर धक्के खा रहा है, ना उस पे कपड़े हैं ना ही उसके पास अब पैसा है। अब वो क्या करता है, उसे बहुत ज्यादा ठंड भी लग रही है, हवा बहुत ठंडी चल रही है, ग्रिफिन ने कपड़े पहने नहीं है। अब वो सोच रहा है कि स्ट्रीट्स में टहलने से अच्छा है कि मैं एक बड़े से स्टोर में चला जाऊं जहां मुझे थोड़ा सा तो गर्माइश फील हो, वार्मथ फील हो। तो अब वो क्या करता है, एक बड़े से लंदन के स्टोर में बच्चों चला जाता है। अब आगे क्या होता है, जब वहां से सब लोग चले जाते हैं तो वो फाइनली कुछ कपड़े पहनता है। अब देखो कपड़े तो पहन रहा है, अब जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो इसने कपड़े पहने हैं बट इसका हाथ का है नहीं है ना, जहां जहां पे कपड़े पहनेगा केवल वही जगह हमें विजिबल होगी, सर नहीं है देखो, है ना, अगर सर पे कुछ लपेट लेगा तो बस वो लिपटा हुआ ही हमें दिखेगा क्योंकि बॉडी ट्रांसपेरेंट है। तो अब वो अंदर जाता है, कपड़े वपड़े पहनता है, आराम से फूड वुड खाता है, क्योंकि शाम का समय होता है, स्टोर बंद हो चुका होता है। अब वो क्या करता है, शूज पहन लेता है, ओवरकोट पहन लेता है, हैट वगैरह लगा लेता है, जैसे कि आप फोटो में देख सकते हो। अब उसके बाद वो विजिबल हो जाता है, मतलब उसके कपड़े दिखने लगते हैं। कोल्ड मीट खाता है, कॉफी पीता है, स्वीट्स खाता है, वाइन पीता है, मस्त इंजॉय करता है। और उसके बाद पाइल मतलब एक रजाइयों के ढेर पर सो जाता है आराम से।
अब क्या होता है, सुबह वो जल्दी उठ नहीं पाता, असिस्टेंट्स आते हैं शॉप के और वो देखते हैं अबे ये अजीब सी चीज कौन सी है, ठीक है। अब वो उसको देखते हैं और जब वो पास में आते हैं ना तो वो पैनिक कर जाता है, घबरा जाता है। तो वो ऐसे देख रहे हैं और वो घबरा रहा है कि अबे यार अब मैं क्या करूं क्या करूं। तो वो भागना वहां से शुरू करता है। आप लोग देख सकते हो किस तरीके से भाग रहा है। बट अब ये लोग तो पीछा करते रहेंगे, जब तक इन्हें कपड़े दिखेंगे भागते हुए पीछा करेंगे। तो अगर उसे अब कंप्लीटली इनविजिबल होना है तो फिर से उसे नेकेड होना पड़ेगा। तो ये क्वेश्चन आ जाता है बोर्ड के एग्जाम में कि दूसरी बार उसे अपने कपड़े क्यों निकालने पड़े, ठीक है। पहली बार तो वो अपने लैंडलॉर्ड के यहाँ आग लगा के भागा, दूसरी बार इनसे बचने के लिए, शॉप असिस्टेंट से बचने के लिए उसे अपने कपड़े उतारने पड़े। And once more he became naked in the chill January air. अब आगे क्या पहुंचता है, वो ड्ररी लेन पहुंचता है। ड्ररी लेन क्या है, centre of the theatre world, यानी कि जो भी नाटक होता है, जो भी मूवीज बनते हैं, सारा वहीं पर होता है। तो वहां पे ना बहुत सारी सप्लाईज होती है, जैसे नकली बाल, विग्स हो गए, ये सब वहां पर मिलता है। तो उसे एक शॉप मिलती है, वो अंदर घुसता है, अपने पूरे मुंह पे बैंडेजेस लपेट लेता है ताकि उसका मुंह दिखे, वरना मुंह के बिना घूमेगा तो लोग डर जाएंगे। ग्लासेस पहन लेता है, नकली नाक लगा लेता है, बड़ी सी हैट पहन लेता है, साइड में दाढ़ी वगैरह लगा लेता है। और उसके बाद शॉपकीपर को पीछे से अटैक करता है, उसके सारे पैसे चुराता है और वहां से भाग लेता है। अब वो क्या बोलता है, बोलता है कि देखो यार लंदन में तो बहुत ज्यादा भीड़ है, है ना, लंदन में बहुत ज्यादा भीड़ है और मुझे यहाँ से निकलना पड़ेगा। तो वो ट्रेन पकड़ता है और वो एक गांव में आ जाता है। गांव का नाम होता है आइपिंग, ठीक है। अब गांव में जब वो आता है, अब आपको पता है कि गांव का माहौल कैसा होता है, अगर कुछ भी छोटी सी बात है हर किसी को पता होगा, सबको पता चल जाता है वहां, है ना, क्योंकि लोग जल्दी उठ जाते हैं, लोगों को आसपास के लोगों की खबरें होती हैं। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनके पास कुछ काम नहीं होता, जो ओल्ड एज लोग होते हैं और वो बैठ के गॉसिप करते हैं, तो ऐसी चीजें होती हैं। तो वो एक लोकल होटल में जाता है, लोकल इन मतलब होटल से थोड़ा सा छोटा, वहां पर जाता है और वहां पे दो कमरे बुक कर लेता है। अब जब स्ट्रेंजर, स्ट्रेंजर मतलब जानते तो है नहीं, और बड़ा ही अजीब सा दिखने वाला आदमी जब आता है तो सब लोग क्या करते हैं, उसके बारे में बात करते हैं। मिसेस हॉल अपने गेस्ट ग्रिफिन के साथ फ्रेंडली होने की कोशिश करती है। मिसेस हॉल थोड़ा मनी माइंडेड भी है, तो इसलिए वो इतना ज़्यादा वो नहीं करती, उन्हें लगता है ऑफ सीजन है, पैसे आ रहे हैं, रहने देती हूँ। तो वो फ्रेंडली होने की कोशिश करते हैं, बट वो बोल देता है कि मैं अपनी रिसर्च करने आया हूँ और मैं किसी से बात नहीं करना चाहता। तो उन्हें लगता है कि उसका गेस्ट एक्सेंट्रिक है, थोड़ा सा वियर्ड है, तो she didn't mind his strange habits and irritable temper, कि उन्हें वो इतना फर्क नहीं पड़ता कि ये अजीब सा है कि नहीं है, क्योंकि उनके पास अपने पैसे आ रहे हैं।
अब ग्रिफिन वहाँ रहता है रहता है और उसका कैश खत्म हो जाता है। अब कितने दिन रहेगा, कभी ना कभी तो बेटा जी पैसे खत्म होंगे। सो ग्रिफिन के पास जो भी पैसे हैं वो खत्म हो जाते हैं और वो झूठ बोलता है कि मेरा जो चेक है वो आने वाला है और मैं आपको पैसे जल्दी से दे दूँगा। अब बेटा क्या होता है, अब उसको टेंशन तो होती है कि पैसे तो मेरे पास है नहीं ना, मेरा कोई चेक आने वाला है, मैं पैसे कहाँ से दूं। तो अब क्या होता है, गांव में एक क्लर्जीमैन होता है, उसके घर पे एक बहुत ही स्ट्रेंज सा कुछ एपिसोड होता है। स्ट्रेंज एपिसोड क्या होता है ये ध्यान से सुनना, ठीक है। क्लर्जीमैन और उसकी बीवी आराम से सो रहे होते हैं और अर्ली मॉर्निंग उन्हें अपने स्टडी रूम से कुछ आवाजें आती हैं। वो उठाती है, अरे उठो जरा देखो आवाजें आ रही हैं। तो वो भी उठता है कि हम्म, क्या आवाजें हैं ये, ठीक है। अब दोनों भाई उठते हैं और वो नीचे आते हैं। अब जैसे ही वो स्टेयर्स से नीचे आ रहे होते हैं उन्हें सुनाई देता है कि ड्रॉअर से ना कोई पैसे निकाल रहा है, ठीक है, पैसों की आवाज आ रही है। अब उनके हाथ में है पोकर। अब वो देख रहे हैं कि कौन है कौन है कौन है, और वो क्या कर रहे हैं, फ्लंग ओपन, मतलब ऐसे जा रहे हैं और एकदम से दरवाजा खोल के अंदर, ठीक है। अब एकदम से दरवाजा खोल के अंदर शाउट करते हैं सरेंडर, जो कोई भी है रुक जाओ। वो देखते हैं कि रूम में तो कोई है ही नहीं, पूरा का पूरा रूम खाली। अब वो सारी जगह देख रहे हैं, डेस्क के अंदर है ना, जो पर्दे हैं उसके पीछे, चिमनी के ऊपर, कोई नहीं है। बट पैसे भी गायब है, ड्रॉअर भी खुला हुआ है, पैसे भी गायब है, मतलब कोई तो था और अभी कोई भी नहीं है। So they were highly surprised और उन्हें कुछ भी समझ में नहीं आता है। एट द सेम टाइम जहां पर एक तरफ ये सब चल रहा है, वहीं पर सेम टाइम की बात हमें होटल की भी बता रखी है कि मिस्टर और मिसेस हॉल जल्दी उठ जाते हैं और वो देखते हैं कि जो ग्रिफिन है उसका कमरा खुला हुआ है और ग्रिफिन कमरे में नहीं है। तो बोलते हैं बड़ी अजीब सी बात है, ये तो हमेशा अपने कमरे को बंद रखता है, किसी को अपने कमरे में आने नहीं देता, कुछ तो बात है। तो वो ना आउट ऑफ क्यूरियोसिटी उसके कमरे में जाकर चीजों को देखने लगते हैं। अब उन्हें क्या पता चलता है, उन्हें पता चलता है कि भाई कमरे में तो कोई भी नहीं है, ग्रिफिन के जो कपड़े हैं वो भी यहीं पड़े हैं, जो बैंडेजेस वो लपेट के रखता है वो भी ऐसी पड़ी हैं, जो बेडशीट है वो भी ठंडी हो गई है, मतलब ग्रिफिन को उठे हुए टाइम हो गया है। अब all of a sudden Mrs Hall को अपने कान के पास ना कुछ आवाज आती है और इतने में ही सामने से एक हैट अपने आप खड़ी, अब हमें तो पता है वो ग्रिफिन है, ग्रिफिन वहां से चोरी करके यहाँ आ गया है। जब तक वो वहां था मिस्टर और मिसेस हॉल उसके कमरे को देख रहे थे। सो ग्रिफिन वहां से आ गया है, वो इनविजिबल है, तभी उसकी बैंडेजेस वगैरह सब बिखरी पड़ी हैं। वो हैट उठा के फेंकता है। मिसेस हॉल डर जाती है कि ये हैट अपने आप कैसे उठ के मेरी तरफ आ रही है। उसके बाद चेयर उठाता है वो, तो मिसेस हॉल को लगता है मेरे चेयर में ना भूत आ गया है। They turned away in fear. तो चेयर उनको कमरे से ऐसे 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 बाहर निकाल देती है और दरवाजा एकदम से बंद कर देती है और डोर लॉक हो जाता है। अब आगे क्या हुआ, Mrs Hall almost fell down the stairs. डर के मारे वो बेचारी सीढ़ियों से गिरते गिरते बचती है और रोने लगती है। उन्हें लगता है कि इसने मेरे रूम में भूत वगैरह डाल दिए, ये जादू टोना करता है। अब विलेजर्स को ना सस्पेक्ट होने लगता है कि भाई कुछ तो है, विचक्राफ्ट है, कुछ तो भूतिया बात है, है ना, जो ऐसा सब हो रहा है। अब धीरे धीरे सुबह होती है और सुबह होती है तो एक तरफ मिसेस हॉल की बात पता चल रही है लोगों को, एक तरफ क्लर्जीमैन की चोरी की बात पता चल रही है, ठीक है। तो उनका शक ना ग्रिफिन पे जाता है कि जरूर इस ग्रिफिन ने कुछ ना कुछ तो किया है। अब उनका शक यकीन में बदलता है जब ग्रिफिन कैश दिखा देता है कि ये लो कैश। अब वो बोलते हैं यार आज ही चोरी हुई है, आज ही इस पे कैश कैसे आ गया, अभी तो इस पे बिल्कुल भी कुछ भी पैसे नहीं थे। तो अभी क्या होता है, मिसेस हॉल ग्रिफिन के कमरे में जाती है और ग्रिफिन वहां पे होता है। तो मिसेस हॉल शॉक हो जाती है कि यार ये कमरा तो अंदर से अपने आप लॉक हो गया था, ग्रिफिन को मैंने नीचे से ऊपर जाते हुए भी नहीं देखा, तो ये आया कब? So he was there, she asked what he was doing to her chairs. तो वो बोलती हैं कि तुम मेरी चेयर के साथ क्या कर रहे हो, तुम एक बंद कमरे में एंटर कैसे हुए? तो साइंटिस्ट वैसे ही शॉर्ट टेम्पर्ड होता है, उसे बहुत गुस्सा आता है, वो बोलता है रुक तेरी तो तेरे को मैं बताता हूं अभी मैं कौन हूं। और वो धीरे धीरे करके अपने जो कपड़े हैं वो उतारना सारा शुरू करता है, ठीक है, सब चीजें फेंक देता है। अब जितने भी लोग हैं वो सारे लोग शॉक्ड हो जाते हैं, चिल्लाने लगते हैं अबे ये कौन है, ये कौन है, है ना। और किसे बुलाया जाता है, कांस्टेबल जेफर, तो पुलिस को बुलाया जाता है। एंड पुलिस भी सरप्राइज हो जाता है कि मुझे एक ऐसे आदमी को अरेस्ट करना है जिसका सर ही नहीं है। अब उसके बाद आप देख लो इतने सारे लोग हैं, बहुत ही वंडरफुल सा सीन हुआ, सारी जगह केओस मच गया। ये जो ग्रिफिन है, he started throwing his clothes one by one, इसने एक एक करके बच्चों अपने सारे कपड़े, सारे कपड़े उतारने शुरू कर दिए। एंड जैसे ये उतारता गया ये इनविजिबल होता गया। अब क्या हो रहा है, फाइनली पूरा का पूरा इनविजिबल हो गया। कुछ लोग उसे पकड़ने की भी कोशिश कर रहे हैं, वो लोगों को भी मार रहा है। अब लोग क्या कर रहे हैं, मान लो मैं हूं, मैं ऐसे ऐसे कर रही हूँ, गलती से मेरे हाथ में आ गया, मुझे दिख तो रहा नहीं है, बट वो मुझे ही उल्टा मार रहा है। तो इतना ज्यादा केओस वहां पर हो गया। इन दी एंड जो कांस्टेबल था उसको भी उसने मार दिया सर पे और वो अनकॉन्शियस हो गया। नर्वस भी थे लोग, है ना, चिल्ला भी रहे थे बहुत ज्यादा, सब लोग बोल रहे हैं पकड़ो उसे, पकड़ो उसे, बट ग्रिफिन एक बारी दोबारा से इनविजिबल और फ्री हो गया और सबके चुंगल से वो निकल के भाग गया। सो, आपके चैप्टर में तो बेटा जी यहीं तक दे रखा है, बट ये चैप्टर आगे भी है, नॉवल भी है इसकी, आप लोग पढ़ सकते हो। समझ में आया बच्चों ये चैप्टर? जल्दी जल्दी से बता दो। Is it, is this clear? Is this clear? Can I get a yes ma'am? कुछ बच्चों को तो नींद आ रही है साढ़े दस बजे ही। कुछ ऐसे बच्चे हैं मेरी क्लास में जिन्हें नींद नहीं आ रही है। कोई भी ऐसा बच्चा है भाई लोग जिसको नींद नहीं आ रही है? हाँ जी, ठीक है, एक बार ही लिख दो आई कैन डू इट, फिर हम चलते हैं चैप्टर नंबर 4, अ क्वेश्चन ऑफ ट्रस्ट। भाई ये तो एक ऐसा चैप्टर है सच में जिसने मजे ही दिला दिए बिल्कुल। All right, superb, very good, शाबाश। एक बच्चा लिख रहा है जो सोएगा वो खोएगा। <laughs> True that, I like it. चलो जी, तो नेक्स्ट चैप्टर में चलते हैं बेटा जी, अ क्वेश्चन ऑफ ट्रस्ट। ठीक है, 5 चैप्टर हम लोग कर चुके हैं, सिक्स्थ चैप्टर पे हम लोग हैं। सिक्स्थ और सेवेंथ चैप्टर हमारा बहुत ही छोटू सा चैप्टर है, इसको हम जल्दी कर लेंगे। चलो, सो क्वेश्चन ऑफ ट्रस्ट है एक आदमी के बारे में। एक ही आदमी है जो इस चैप्टर का मेन कैरेक्टर है, मुख्य फोकस है, वो है हॉरेस डेनबी। अब डेनबी जो है ना वो 50 साल का है और उसकी अभी तक शादी नहीं हुई। ठीक है, हाँ बेटा नेल्सन मंडेला वाली बुक अलग है, नेल्सन मंडेला वाली बुक है आपकी फर्स्ट फ्लाइट, ये वाली जो बुक है ये आपकी सेकंड बुक है Footprints Without Feet. ठीक है, हाँ ये चैप्टर एक नंबर है। तो हॉरेस डेनबी 50 साल का है, हॉरेस डेनबी की शादी नहीं हुई है, वो अनमैरिड है। He was usually very well except for attacks of hay fever in summer. तो वैसे वो आदमी ठीक है, उसको कोई बीमारी नहीं है, बट उसे ना एलर्जी है। हे फीवर क्या होता है कि आपको एलर्जी है, आपको छींक पे छींक आती है बिकॉज ऑफ द डस्ट या ग्रेन्स, ठीक है, फूल वगैरह की वजह से, तो उसे ये बीमारी है। उसका काम क्या है, वो ताले बनाता है, लॉक्स बनाता है, और वो अपने काम में, अपने बिजनेस में बहुत ज्यादा सक्सेसफुल है। बट तब भी वो एक साल में एक तिजोरी जरूर लूटता है। अब आप सोचोगे यार अपने काम में इतना सक्सेसफुल आदमी है, then why is he doing that, वो क्यों लूट रहा है तिजोरियों को? सो, वो क्या करता है actually, with that money he bought rare and costly books. तो ये उसका एक शौक है। शौक क्या है कि उसे बुक्स बहुत पसंद है और वो क्या करता है, इससे कॉस्टली जो महँगी बुक्स होती है ना, जो आसानी से नहीं मिलती, उन्हें खरीदवाता है एक एजेंट के थ्रू। तो जिसके लिए वो साल में बस एक बार एक डाका जरूर डालता है। और ये डाका डालने से पहले वो बहुत बार, मतलब बहुत ज्यादा तैयारियाँ करता है, प्रिपरेशंस करता है। अब इस बार वो प्लान कर रहा है कि वो क्या करेगा, वो भाई शॉर्ट ओवर ग्रेंज, ये याद रखना, यहाँ पर वो डाका डालेगा और वो बहुत सारी प्लानिंग कर रहा है कि भाई, आ, इनकी वायरिंग कहाँ से, इनके लॉक कहाँ से, यहाँ पे कितने लोग रहते हैं, इनके सर्वेंट क्या करते हैं, इनका जो डॉगी है उसका नाम क्या है, सारी चीजें पता लगाने की कोशिश बेटा जी वो कर रहा है। तो उसने हाउस के बारे में, रूम्स के बारे में, इलेक्ट्रिक वायरिंग के बारे में, पाथ के बारे में, गार्डन के बारे में, सबके बारे में उसने अच्छे से पढ़ा। और उसने नोट करा कि भाई जो दो सर्वेंट्स है ना, वो मूवी देखने जा रहे हैं, ठीक है। अब वो क्या करता था, रोजाना रेडी रहता था अपने बैग के साथ कि जैसे ही मौका मिलेगा वैसे ही अंदर जाके मैं चोरी कर लूँगा, ठीक है। अब दो सर्वेंट्स जैसे ही मूवी देखने गए तो उसने देखा कि इन्होंने किचन डोर के साथ में चाबी टांग दी। तो उसने क्या करा, वो अंदर गया, ठीक है, और वो अपना जो चोरी है वो करना उसने शुरू कर दिया। उसे पहले से ही पता था इनकी तिजोरी वगैरह क्या है, क्योंकि इस घर का नक्शा पूरा का पूरा एक मैगजीन में छपा हुआ था, तो उसे सारी चीजें पता थी। अब जब वो कर रहा था चोरी तो उसको ना एकदम से छींके आना शुरू हो जाती है, उसकी जो एलर्जी है वो हिट करती है, छींके आना शुरू हो जाती है। अब he was caught red handed, उसे रंगे हाथों पकड़ लिया गया जब अंदर आती है एक लेडी इन रेड। पूरे चैप्टर में इसे लेडी इन रेड ही बोला गया, इसका कोई नाम नहीं है, यानी कि रेड कलर की ड्रेस में एक लड़की एंटर होती है और वो ऐसे बिहेव करती है जैसे कि वो इस घर की मालकिन है। So she played the role of lady of the house in a very confident and convincing way. बहुत ही कॉन्फिडेंटली वो आती है, वो भी डॉग का नाम जानती होती है, प्यार करती है डॉग को शेरी, और एक एक चीज उसे भी पता होती है। सो लेडी इतने ज्यादा आराम से, इतने ज्यादा कॉन्फिडेंस से और अथॉरिटी से बात करती है कि डेनबी को लगता है अबे यार मैं तो फंस गया, ये तो मकान मालकिन है। अब लेडी क्या करती है, उसे धमकी देती है कि I will call the police if you try to run away from there, कि वहीं खड़े रहो, अगर तुमने भागने की कोशिश करी तो मैं पुलिस को बुला लूँगी। The lady in red allowed Horace to go out on one condition. वो बोलती है कि देखो अगर तुम्हें यहाँ से बाहर जाना है तो तुम्हारे पास एक ही तरीका है, वो क्या है कि तुम्हें मेरे लिए तिजोरी खोलनी पड़ेगी, है ना, मैं इसका लॉक भूल गई हूँ और मुझे ये, अ, जो इसके अंदर ज्वेलरी है वो मुझे चाहिए, ठीक है। तो वो ऐसे बोलती है। अब हॉरेस बहुत एक्साइटेड हो जाता है कि चलो भाई फाइनली, अ, यू नो मुझे जाने को मिल रहा है, बस मुझे ताला ही तो तोड़ना है, वो तो मेरे दो हाथ का काम है, मेरा तो काम ही तालों का है, मैं खोल दूँगा। तो आप ये पूरा का पूरा सीन देख सकते हो, ठीक है, कि ये यहाँ पर चोर है, ये लेडी इन रेड है और ये बहुत ही ऐसे बिहेव कर रही है जैसे ये इसका घर हो, ठीक है। अब ये क्या करता है डेनबी यहाँ पर, उसे लगता है कि भाई मैं सेफ खोल दूँगा ओनर के लिए, और वो एक्साइटमेंट में अपने ग्लव्स पहनना भूल जाता है क्योंकि उसे लगता है कि मकान मालकिन ही तो खुद मुझसे तिजोरी खुलवा रही है। So Horace handed over all the jewels to her and went away happily. तो बड़ी खुशी से खोल रहा है, लाओ, और सारे के सारे गहने उसको दे रहा है, लो okay bye, see you later, take care of yourself, चला गया वहाँ से। अब आराम से अपने घर पे बैठा है, ठीक है, बढ़िया, उसको लग रहा है ओह मैं तो बच गया। आफ्टर टू डेज उसे अरेस्ट कर लिया जाता है पुलिस के द्वारा। पुलिस बोलती है तुमने शॉर्ट ओवर ग्रेंज में चोरी करी है, हम तुम्हें अरेस्ट करके लेके जा रहे हैं, ठीक है, तुम्हारे फिंगरप्रिंट्स हमें मिले हैं पूरे की पूरी तिजोरी पर। हॉरेस क्या करता है, प्लीड करता है कि नहीं नहीं, रिक्वेस्ट करता है कि अरे आप गलत समझ रहे हो, जो ओनर है ना, ओनर की बीवी ने ही मुझसे वो तिजोरी खुलवाई है।
The real lady of the house, अब जो रियल लेडी है वो अधेड़ उम्र की है, मतलब कि 60 साल की उम्र के आसपास की है, ग्रे कलर के हेयर है उसके। वो बोलती है पागल आदमी है, मैंने तो नहीं खुलवाई इससे कुछ भी, ठीक है। So Horace was nonsense. So end में उसे समझ में आता है कि जो रियल चोर थी वो लेडी इन रेड थी, यानी कि एक्चुअल में वो भी वहाँ चोरी करने ही आई थी, बट उसने डेनबी को देखा एंड उसने उसी से चोरी करवा ली, ठीक है ना, और खुद वहाँ से वो भाग गई। Who was a thief like Horace. तो वो लेडी इन रेड भी वहाँ पर चोरी ही करने के लिए बच्चा पार्टी आई थी। समझ में आया? तो ये हमारा बहुत ही छोटू सा चैप्टर था। क्लियर? Is it clear? चलें द मिडनाइट विजिटर पे, चैप्टर नंबर 3। चैप्टर नंबर 3 पे चले बच्चे पार्टी, जल्दी जल्दी से बोल दो यस मैम। चलो जी, सो मिडनाइट विजिटर भी हमारा बहुत छोटा सा चैप्टर है, इसमें 3 कैरेक्टर्स है, याद रखना, ठीक है। पहला कैरेक्टर है फॉलर, दूसरा कैरेक्टर है ऑसिबल और तीसरा कैरेक्टर है मैक्स। ये 3 कैरेक्टर है अपने पास। अब इसमें से जो ऑसिबल और मैक्स है ना, वो हमारे सीक्रेट एजेंट्स हैं, और जो फॉलर है वो हमारा रोमांटिक राइटर है, ठीक है। इतनी बात याद रहेगी। चलो, सो फॉलर एक यंग और रोमांटिक राइटर है और वो ऑसिबल से मीट, अ, मिलना चाहता है क्योंकि वो एक किताब लिखना चाहता है डिटेक्टिव पे। तो अब हम जो मूवीज देखते हैं, है ना, हमें दिखाया जाता है कि भाई ये जो डिटेक्टिव है बहुत हैंडसम होते हैं, बहुत ज़्यादा फिट होते हैं, लड़ाइयाँ करते हैं, इनके आसपास बहुत सारी सुंदर सुंदर कन्याएँ होती हैं जो रिस्क लेकर इनके पास मैसेजेस देने आती हैं। तो एक ऐसी इमेज है हमारे दिमाग में किताबों को पढ़ के या मूवीज़ को देखकर। तो फॉलर भी वो सारा थ्रिल और एक्शन देखने ऑसिबल से मिलने आ रहा है कि ऑसिबल एक सीक्रेट एजेंट है, मैं उससे मिलने जाऊंगा। बट जो वो सोचता है उसका बिल्कुल अपोजिट होता है। तो ऑसिबल एक डिटेक्टिव है जो कि पेरिस में है, जो कि फैट है और वो बिल्कुल भी सीक्रेट एजेंट की तरह नहीं दिखाई देता, टॉल, हैंडसम, डार्क नहीं दिखाई देता। अब क्या होता है कि फॉलर का पूरा मूड खराब हो जाता है, वो डिसअपॉइंटेड हो जाता है और ऑसिबल को भी ये दिख रहा होता है कि बहुत ज्यादा डिसअपॉइंटेड है। तो वो बोलता है कि कोई बात नहीं, रुक जाओ, अभी शाम में मेरे पास एक रिपोर्ट आने वाली है मिसाइल्स के ऊपर, जिसके लिए बहुत लोगों ने अपनी जान को खतरे में डाला है, तो तुम खुश हो जाओगे। अब ये दोनों होटल रूम में जा रहे होते हैं जहां पर ऑसिबल स्टे कर रहा होता है, बिल्कुल टॉप फ्लोर पे। जैसे ही जाते हैं और जैसे ही ऑसिबल अपने कमरे की लाइट ऑन करता है, सामने खड़ा है मैक्स लेकर गन।
मिल गया थ्रिल, पहला ही थ्रिल उसको मिल गया, right. So he found Max standing with a pistol in his hand in the room. अब मैक्स क्या करने आया है, वही इंपॉर्टेंट रिपोर्ट लेने आया है फोर्सिबली फ्रॉम ऑसिबल, जो इसके पास आने वाली है। अब ऑसिबल को डर तो लग रहा है, बट कभी भी आप डरे हुए हो और अगर आप वो अपना डर सामने वाले को दिखा दो तो, तो आप गए, तो आप बिल्कुल गए, तब आप पे कोई चांस नहीं है बचने का। तो अभी ऑसिबल क्या करता है, एक फॉल्स स्टोरी, एक झूठी स्टोरी अपने दिमाग को एक्टिव रखता है और एक झूठी स्टोरी बनाता है बालकनी के बारे में, ठीक है। वो बोलता है मैक्स को कि अच्छा तुम भी वहीं से आए हो ना जो मेरे, अ, विंडो के नीचे बालकनी है, ये ना ऐसा भाई बहुत बार हो गया है कि मेरी, अ, विंडो के नीचे वाली बालकनी से लोग यहाँ पर आ रहे हैं, ठीक है, और अब तो मैं ये होटल स्टाफ से बोलने वाला हूँ कि भाई ये क्या ड्रामा है बालकनी का। तो मैक्स बोलता है अच्छा बालकनी भी है, पहले पता होता तो मैं वहीं से आ जाता, मेरे लिए तो आसान होता, मैं तो चाबी लेकर आया। तो उसने इतना बालकनी के बारे में बात करना शुरू कर दिया कि कहीं ना कहीं मैक्स को ये यकीन हो गया कि एक्चुअल में उसकी विंडो के नीचे क्या है, बालकनी है। अब आगे क्या होता है, अब आप देख सकते हो पूरा का पूरा सीन आपकी आंखों के आगे कि यहाँ पर ये जो लड़का खड़ा है हाथ में पिस्टल लेके, ये मैक्स है, मैक्स के पीछे विंडो है, एक्चुअल में विंडो के नीचे कोई बालकनी नहीं है, बट यहाँ पर ये जो ऑसिबल है देख रहे हो, कहीं से ये सीक्रेट एजेंट नहीं लग रहा, नहीं लग रहा फाइट वाइट कर सकता है कि नहीं, बट डोंट जज अ बुक बाय इट्स कवर, इसका दिमाग बहुत तेज है। तो ऑसिबल क्या करता है, यहाँ आके चेयर पे बैठ जाता है और चेयर पे बैठ के बालकनी की बातें करने लगता है कि विंडो के नीचे एक बालकनी है जिस पे चढ़कर लोग इसके कमरे के अंदर आ जाते हैं, और ये पीछे कौन है, हमारा राइटर है, फाउलर है। जैसे ये लाइट ऑन करता है यहाँ से देखो तो ये सामने इसको खड़े हुए दिखता है। मिल गया थ्रिल। अब आगे क्या हुआ, अब वो बोलता है कि it was a second time in a month that somebody got into his room through the balcony. वो झूठ बोले जा रहा है, बोल रहा है ऐसा दूसरी बार हुआ है ये कि कोई मेरे कमरे में आ रहा है इस बालकनी के थ्रू। अब वो क्या बोलता है, इतने में ही जब ये सब बातें चल रही होती हैं तो गेट पे ना नॉक होता है। अब ऑसिबल इसका भी फायदा उठाता है और वो बोलता है कि ये पुलिस है। बोलता है मेरे को पता था कि मेरी जान को खतरा है क्योंकि मेरे पास इतने इंपॉर्टेंट पेपर्स आने वाले हैं, तो मैंने पुलिस को पहले ही बुला लिया था कि आप आकर मुझ पे चेक कर लेना कि मैं ठीक हूँ कि नहीं। So he also made Max panic by telling him that the knocking at the door were of the police whom he had already informed. अब क्या हुआ, मैक्स बहुत पैनिक करने लगता है क्योंकि जोर जोर के ऐसे खटखट हो रही है, समझ रहे हो, ऐसे खटखट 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 हो रहा है। तो वो क्या कर रहा है, क्या कहाँ कहाँ जाऊं कहाँ जाऊं, छोटा सा कमरा छुप नहीं सकता, ठीक है। अब क्या हुआ, when Max became panicky he came to the window and jumped out of it. अब आप ये फोटो देखो एक बार, यहाँ पे देखो ये बैठा हुआ है, ठीक है, ऑसिबल बैठा हुआ है, फाउलर इसके पीछे खड़ा हुआ है और ये रहा मैक्स। अब इसकी शक्ल यही है। अब मान लो वो यू देख रहा है और वो यू कूद रहा है विंडो से बाहर, वो देख नहीं रहा नीचे बालकनी है कि नहीं, उसके कहीं ना कहीं सबकॉन्शियस में बिठा दिया गया है कि बालकनी है, ठीक है। तो अब वो क्या कर रहा है, वो देखो यहाँ से कूद रहा है और देख इन्हीं की तरफ रहा है कि जल्दी से उन्हें भगाओ वरना मैं तुम्हें मार दूंगा। अब वो बिना नीचे देखे जंप कर लेता है और वो सीधा टॉप फ्लोर से नीचे जाता है और तेज की चिल्लाता है, उसकी आवाज आती है, वो मर जाता है। So a loud cry was heard and in this way Ausable got rid of his enemy. Later on पता चलता है कि जो दरवाजे पे ठक-ठक हो रही थी वो एक्चुअल में वेटर था, क्योंकि ऑसिबल ने ऊपर आते हुए वेटर को ऑर्डर दिया था कि एक बॉटल और दो ग्लास ले आओ मेरे और फाउलर के लिए, ठीक है। सो वेटर आता है और वो दोनों ग्लासेस रख देता है, सिंपल, और कहानी हमारी यहाँ पर खत्म हो जाती है। और इस कहानी का मकसद क्या है? इस कहानी का मकसद है भाई लोग कि हमें हमारे दिमाग से काम लेना चाहिए, हमें पैनिक नहीं करना चाहिए। अगर हम लोग पैनिक कर दिए मतलब हमने आधे से ज्यादा बैटल तो अपना वहीं पे लूज कर दिया। तो भले ही ऑसिबल सीक्रेट एजेंट की तरह नहीं दिखता हो, बट उसका दिमाग बहुत ही ज्यादा एक्टिव था और तेज था, जिससे कि वो बच गया। एम आई क्लियर? चले चैप्टर नंबर 2, द थीफ स्टोरी। सिर्फ दो चैप्टर हमारे बचे हैं, द थीफ स्टोरी और the triumph of surgery. Can we move ahead? हाँ जी, आगे बढ़े बच्चे party. Can I get a yes ma'am in the comment section everyone? <coughs> बताओ भाई लोग, can I get a yes ma'am energy भरा? हाँ, दिमाग से काम लेना चाहिए और किसी को भी कम नहीं समझना चाहिए, ठीक है। चलो जी, बहुत बढ़िया। यार देखो, जो लोग सो रहे सोने दो, तुम्हें क्या करना है, तुम तो उठे हो ना, तुम तो पढ़ रहे हो ना। तुम ये देखो ना कि तुम्हारे साथ लमसम लमसम 200 बच्चे पढ़ रहे हैं, यानी कि इस दुनिया में कहीं 1 2 3 4 5 6 करते करते ऐसे 200 बच्चे हैं जो अगर मैं मेरे घर बुलाऊं तो फिट भी ना आ पाए, है ना। जो अभी इस वक्त लमसम 11 बजे मुझे बैठ के सुन रहे हैं, कितनी बड़ी बात है। तो लाइव वॉचिंग से कुछ नहीं होता, मतलब होता है, ऑफ कोर्स होता है, लाइव वॉचिंग से बहुत कुछ होता है, बट एक तरीके से जो बच्चे बैठे हैं ना, अगर मेरी क्लास में 30 बच्चे भी हैं तो मैं पढ़ाऊंगी, क्योंकि मैंने प्रॉमिस किया है, क्योंकि आज का, आज का टाइटल ही वो है कि ऑल चैप्टर्स, है ना। तो मैं एक भी चैप्टर नहीं छोड़ूंगी। अगर मेरी क्लास में एक भी बच्चा है, अगर मेरी क्लास में 0 भी बच्चे बचे ना एंड तक, तो भी मैं पढ़ाऊंगी। क्यों? क्योंकि कोई ना कोई बच्चा पेपर से एक दिन पहले भी ये वीडियो देख रहा होगा, समझ रहे हो? तो मैं ये वीडियो बीच में नहीं छोड़ सकती कि अरे यार लाइव वॉचिंग गिर गई, अब तो अब तो जाओ यार खत्म करते हैं। नहीं, क्योंकि रिकॉर्डिंग भी देखेंगे बच्चे। कल वाली देख लो ना, कल वाली जो हमने पोम वाली सारी पोम्स करी थी, कितने बच्चे रिकॉर्डेड देख रहे हैं, देख रहे हैं कि नहीं? सो, फर्क नहीं पड़ता। चलो सो आगे बढ़ते हैं हम द थीफ स्टोरी पे। अब थीफ स्टोरी का जो नरेटर है वो एक पंद्रह साल का बच्चा है, एक चोर है, और चोर का कोई नाम नहीं है, वो अपना नाम बार बार ही बार बार ही चेंज करता है। बट यहाँ पर हम उसे हरि सिंह के नाम से पुकारने वाले हैं, हरि सिंह के नाम से हम उसको देखने वाले हैं। ठीक है बेटा जी, चलो। सो नरेटर है थीफ स्टोरी का एक चोर, क्योंकि चैप्टर का नाम ही है द थीफ स्टोरी, तो चोर हमारा नरेटर है। वो केवल पंद्रह साल का है और वो अनिल से मिला। उसका काम क्या है? नए नए लोगों से मिलना, उनका ट्रस्ट जीतना, उनके घर पे चोरी करना और भाग जाना। तो अब वो अपना नया शिकार ढूंढ रहा है, किसे देखो किसे देखो किसे देखो, उसकी नजर पड़ती है अनिल पे। तो अनिल उसको ना बहुत ही इजी गोइंग लगता है, यानी कि किसी की भी बातों में आ जाएगा, मैं इसको आराम से यू नो फुसला सकता हूँ और चोरी कर सकता हूँ। तो वो अनिल से मिलता है। अनिल एक राइटर है पच्चीस साल का, यानी कि उससे दस साल बड़ा। अनिल टॉल है, पतला है एंड वो बहुत इजी गोइंग, काइंड और सिंपल लग रहा है कि मैं चोरी कर सकता हूँ। अब ये जो हरि सिंह है, लिखा है hadn't much luck of late, कहने का मतलब है कि अभी हाल ही में ज्यादा कुछ ये चोरी कर नहीं पाया है। तो वो चाहता था कि मैं भाई अनिल का कॉन्फिडेंस जीत लूं और उसके यहाँ पे चोरी कर लूं। अब जो हरि सिंह है वो हर महीने अपना नाम बदलता था। क्यों बदलता था? बोर्ड के एग्जाम में बेटा जी पूछ लेते हैं, ठीक है, कि नाम बदलता था पुलिस से बचने के लिए और जिनके यहाँ उसने पहले चोरियां करी हैं उनसे बचने के लिए। तो अनिल एक रेसलिंग मैच देख रहा होता है, हरि सिंह उसको देख लेता है कि इस आदमी से बात करता हो, तो वो जाता है उससे बात करने लगता है और खुद का नाम झूठ बता देता है हरि सिंह कि मेरा नाम क्या है, मेरा नाम हरि सिंह है। अब जब वो रेसलिंग मैच देख के उठता है, जाने लगता है, तो वो उसको बोलता है कि भाई मुझे तुम्हारे लिए काम करना है, मुझे काम की जरूरत है। But Anil was not a rich man. अब अनिल इतना अमीर आदमी तो है नहीं कि वो किसी को काम दे, काम पे रखे। तो वो बोलता है भाई देख मैं तुझे सैलरी तो दे नहीं पाऊंगा। So narrator thought for a moment that he has misjudged his target. तो हरि सिंह सोचता है अबे यार ये क्या हो गया, ये तो खुद ही गरीब है, ये मैं इसके यहाँ क्या चोरी करूंगा, ये मुझे सैलरी तो दे नहीं पाएगा, क्या मैंने अपने टारगेट को मिसजज तो नहीं कर लिया। तो अब अनिल बोलता है हरि सिंह को कि क्या तुम्हें खाना बनाना आता है? हरि सिंह झूठ बोल देता है कि यस यस ऑफ कोर्स बना लूंगा। तो वो बोलते हैं देख मैं तुझे सैलरी नहीं दे सकता बट मैं तुझे खाना दे दूंगा, मेरे लिए खाना बना लियो, खुद भी खा लियो। So the food he the food he cooked on that day, अब जो उसने फूड बनाया अपना उस दिन हरि सिंह के घर, ओ अनिल के घर जाके हरि सिंह ने, वो बहुत ही टेरेबल था, बहुत ही खराब था, इतना खराब कि कुत्तों को डालना पड़ा। Anil asked him to go away. अब अनिल को समझ आ गया इसने मुझे झूठ बोला है और उसने बोला भाई तू निकल जाए यहाँ से। बट हरि सिंह की ना एक क्वालिटी थी, ही यूज्ड टू स्माइल, बड़े प्यार से अपीलिंग से वे में। तो जो अनिल है ना उसे दया आ जाती थी कि अबे यार ये कैसे हंस रहा है। सो एट लास्ट अनिल ने मान लिया कि ठीक है तू यहाँ रह ले, मैं तुझे खाना बनाना सिखा दूंगा। अब धीरे धीरे अनिल हरि सिंह को बहुत सारी चीजें सिखाने लगा, जैसे कि अपना नाम कैसे लिखना है, पूरे सेंटेंसेस कैसे लिखने हैं, नंबर्स को कैसे जोड़ना है, तरीके तरीके की चीजें वो उसे सिखाने लगा। हरि सिंह के खुद के मन में भी एक पढ़ने की चाह थी। उसे लगता था कि अगर मैं पढ़ लिख लूंगा ना तो मैं ये छोटी मोटी चोरियों से तो बहुत ज्यादा ही पैसे कमा लूंगा। समझ में आया? Hari Singh wanted to be educated, he was grateful. वो बहुत शुक्रगुजार था कि एटलीस्ट अनिल उसको बेसिक एजुकेशन तो दे रहा है, थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा तो रहा है। उसे पता था कि once he could write like an educated man there would be no limit to what he could achieve. तो उसे पता था कि अगर एक बारी मैं you know पढ़ाई लिखाई करना शुरू कर दूं, मैं अगर एक बारी थोड़ा सा पढ़ लिख लूं तो मैं कहीं नौकरी पे लग सकता हूं, ये जो मैं चोरियां करता हूं उससे बेटर कमा सकता हूं। तो सोचो कि एक चोर को ये रियलाइजेशन था बच्चों। अब क्या हुआ, Hari Singh found it quite pleasant to work with Anil. तो हरि सिंह को मजा आता था अनिल के साथ काम करने में, क्योंकि अनिल बहुत अच्छा आदमी था, बहुत काइंड था, बहुत उसको you know दया से अच्छे से रखता था। He made tea in the morning, he made a profit of one rupee from buying the day's supplies. तो जब भी हरि सिंह बाहर सामान लेने जाता तो जैसे मम्मियाँ तुम्हें भेजती है ना कि बेटा जा ये ले आ और हम दस रुपए का कुछ और भी ले आते हैं, तो वैसे वो भी अपना एक रुपए का प्रॉफिट रख लेता था कि ये तो मुझे वैसे भी सैलरी नहीं देता, एक रुपया मैं अपने पास रख लेता हूँ। सो अनिल को सब पता था कि हरि सिंह कैसे एक एक रुपया चुराता है, बट वो इतना बोलता नहीं था, उसको बोलता था कोई नहीं बच्चा है बच्चा, ऐसे करके छोड़ देता था। अब अनिल की बेटा कोई रेगुलर इनकम थी नहीं, अनिल कुछ काम नहीं करता था। He made money by fits and starts. Fits and starts मतलब क्या है कि किश्तों में कभी पैसे आ गए कभी पैसे नहीं आए। तो वो क्या था, मैगजीन्स के लिए लिखा करता था, एक राइटर था। जिस दिन उसे पैसे आते थे वो बाहर जाता था, अपने दोस्तों के साथ सेलिब्रेट कर लेता था। And then he would wait and worry about his next cheque. और उसके बाद वो वेट करता था और अपने नेक्स्ट चेक का वेट करता था कि कब मेरे पास पैसे आएंगे दोबारा। अब एक शाम क्या हुआ, अनिल घर पर आया और उसके पास एक बंडल ऑफ नोट्स था। थोड़े ज्यादा पैसे उस दिन उसको उसे मिले थे क्योंकि उसने अपनी एक किताब पब्लिशर को बेच दी थी। अब रात में हरि सिंह ने देख लिया कि अनिल अपने गद्दे के नीचे वो पैसों को रख रहा है। अब है तो वो चोर, उसके मन में लालच तो आया, राइट। सो अनिल ने उसको एक दरवाजे की चाबी भी दे रखी थी कि जब तेरा मन करे तू आ और जा, यानी कि अनिल ने उस पर पूरा ट्रस्ट कर रखा था। और बच्चों अगर हम किसी का ट्रस्ट तोड़ते हैं ना तो उससे ज्यादा गंदी चीज कुछ नहीं होती, है ना। आप किसी का मुंह तोड़ दो, आप किसी की किडनी तोड़ दो, आप किसी का लंग तोड़ दो, बट अगर हम किसी का ट्रस्ट तोड़ते हैं ना तो वो सबसे बुरी चीज है। सो, यहाँ पर क्या हुआ, Anil was the most trusting person he had ever met. उसे भी अंदर से पता था कि अनिल जितना अच्छा आदमी, अनिल जितना मुझ पे भरोसा करता है, उतना कभी किसी ने नहीं किया मुझ पे, है ना। So it was very difficult to rob him. अंदर से उसको भी आवाज आ रही है, भाई तू गलत कर रहा है, भाई चोरी मत कर। Sometimes he didn't notice that he had been robbed. तो वो सोच रहा है कि अनिल जैसा आदमी तो ना नोटिस भी नहीं करेगा कि उसके यहाँ चोरी हुई है, उसे तो ये बुरा लगेगा कि मैंने उसका ट्रस्ट तोड़ दिया। सो, और अगर वो नोटिस ही नहीं करेगा तो मेरे काम का सारा मजा ही चला जाएगा। सो, अब क्या हुआ, अनिल सो गया। हरि सिंह अपनी आदत से बहुत ज्यादा मजबूर था and Hari Singh thought over the situation. अगर वो बोलता है अगर मैंने पैसे चुरा लिए तो मैं साढ़े दस बजे की ट्रेन पकड़ के लखनऊ पहुंच जाऊंगा। अब वो क्या करता है, क्रेप्ट मतलब ऐसे रेंग के जाता है उसके मैट्रेस के पास और अपना हाथ धीरे से उसके गद्दे के नीचे डालता है। अब इतने में ही अनिल करवट बदल लेता है तो उसकी सांस रुक जाती है, बट अनिल सिंह जगता नहीं है, तो वो अपना हाथ धीरे से वापस से निकालता है और सीधा भाग जाता है, बाहर भाग जाता है। ठीक है, ऑन द रोड, रोड पे आता है, वो पैसों को काउंट करता है, छह सौ रुपए होते हैं, पचास पचास के नोट होते हैं, टोटल छह सौ रुपए होते हैं। और वो बोलता है कि इन पैसों से तो मैं एक अरब, एक रिच, एक अमीर अरब की तरह एक दो हफ्ते के लिए अपना काम मैं निकाल सकता हूं। अब क्या हुआ, जो हरि सिंह है वो स्टेशन पे पहुंच जाता है, सीधा प्लेटफॉर्म पे जाता है। ऐसा क्यों लिखा है, क्योंकि क्या कभी कोई चोर टिकट लेगा? तो वो सीधा प्लेटफॉर्म पे जाता है। लखनऊ एक्सप्रेस बस चलना भी शुरू ही हुई होती है, तो ट्रेन आपको पता ही है कैसे चलती है, वंदे भारत तो है नहीं कि बैठो बंद होगी और सीधा चलेगी, नहीं, ट्रेन चलती है धीरे धीरे, ठीक है, स्टार्टिंग में फिर स्पीड पकड़ती है। तो ट्रेन बस अभी निकलना ही शुरू हुई थी, वो चाहता तो वो जंप करके चढ़ सकता था, बट पता नहीं उसके अंदर से कुछ हुआ कि वो चढ़ नहीं पाया ट्रेन पे। नाउ अब आगे क्या हुआ, जब ट्रेन चली गई तो उसे पता नहीं था कि अब मैं कहाँ जाऊं। He had no friends and didn't want to stay at hotel. अब ना तो उसे होटल में रहना था क्योंकि पुलिस पकड़ लेगी, और ना ही उसका कोई दोस्त था। वो केवल अनिल को ही जानता था जिसे वो लूट आया था। तो वो मैदान में आ जाता है और एक बेंच पे बैठ जाता है। बहुत ज्यादा ठंड होती है और धीरे-धीरे बारिश होना शुरू हो जाती है और नोट सारे के सारे बारिश की वजह से गीले हो जाते हैं। अब हरि सिंह को रियलाइजेशन होता है कि उसने कितनी बड़ी गलती करी। वो क्या बोलता है, वो बोलता है कि मैं तो इन सब में, ये जो मेरी आदत है चोरी करने की, ये जो मुझे मजा आता है चोरी करने में, इसके चक्कर में मैं ये भूल ही गया कि जो, अ, अनिल है वो मुझे एजुकेशन दे रहा था, है ना, और मैं पढ़ रहा था, तो मैंने अपना इतना बड़ा लॉस करा लिया।
कि he knew that education could one day bring him more than few hundred rupees, कि 600 रुपए से तो बहुत ज्यादा मैं कमा लेता अगर मैं एजुकेटेड हो जाता, अगर मैं पढ़ लिख लेता। तो अगर मुझे बड़ा आदमी बनना है, एक इज्जतदार आदमी बनना है, तो मुझे पढ़ना और लिखना आना चाहिए। ये उस चोर तक को पता था बच्चों, और हम में से आधे लोगों को नहीं पता होता है, समझ रहे हो। He was to be educated. He hurried back to Anil's room very nervous. अब वो बहुत नर्वस होता है, बट वो दोबारा से अनिल के घर पे जाता है और वो क्या करता है, दोबारा मैट्रेस के पास जाता है और नोट्स को वहीं पे रख देता है। अब अगली सुबह अनिल क्या करता है, उसे पचास रुपए देता है, ठीक है। हरि सिंह हाथ सैंक, हरि सिंह डर जाता है क्योंकि नोट गीले होते हैं, तो ऑब्वियसली अनिल को पता था कि इसने चोरी तो करी है, बट आगे क्या हुआ, अनिल को, हरि सिंह को लगता है मैं पकड़ा गया। So Anil made an announcement, वो बोलता है कि मुझे पैसे मिले हैं और अब मैं तुम्हें रेगुलर सैलरी दिया करूंगा। ही ऑल्सो टोल्ड कि अब मैं तुम्हें सेंटेंसेस लिखना भी सिखाऊंगा। देखो अनिल को सब पता था चोरी के बारे में, but neither his lip nor his eye showed anything, क्योंकि उसे पता था कि इसने चोरी तो करी बट ये वापस आया, अगर मैं इसे पुलिस के हवाले कर दूंगा ना तो शायद ये कभी नहीं सुधर पाएगा, और ये वापस इसलिए आया कि शायद इसको एहसास है। तो ना तो उसने कुछ मुंह से जिक्र किया, ना उसे डांटा, कुछ नहीं बोला, उसने उसको अंदर से ही एक दूसरा मौका, एक दूसरा चांस बेटा जी दे दिया। एम आई क्लियर? क्या ये चैप्टर क्लियर है बच्चों पार्टी? जल्दी जल्दी बताओ भाई। एक लास्ट चैप्टर हमारा बचा है, chapter number 1, triumph of surgery. मैं दोबारा बता रही हूँ कि मैंने ये एक एक चैप्टर आपको डिटेल में भी समझा रखा है। नीचे डिस्क्रिप्शन में playlist है, playlist में लिंक है class 10 का, और एक एक चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स वगैरह सब आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो telegram भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हो, उसमें सारे क्वेश्चन आंसर्स हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। डब्बे पे डब्बा, डब्बे पे केक, तान्या मैम लाखों में एक, वेरी क्यूट। कौन है ये? गुलाम रसूल, बहुत बढ़िया, मौज कर दी। चलिए भाई चले, ट्रायम्फ ऑफ सर्जरी पढ़ ले। यार इतना भी कहीं लेट नहीं हुआ है सच में। हम जब स्कूल जाते थे ना, हम तो रात में साढ़े ग्यारह बारह बजे सोते थे, सुबह फिर उठ जाते थे, क्योंकि बच्चे होते हैं ऐसे, उनका नेचर होता है, उठ जाते हैं वो, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर हम पढ़ाई के लिए नहीं उठ सकते, अगर हमें इतना ही वो है, तो हम किसके लिए जगेंगे फिर? हैं व्हाट्सएप पे बात करने के लिए? बताओ, आगे रिग्रेट ही करोगे। हम्म, चलो जी। सो ट्रायम्फ ऑफ सर्जरी हम लोग कर लेते हैं। यहाँ पर ये जो लिस्ट है ना, ये आपके सारे के सारे चैप्टर है Footprints Without Feet के, ठीक है, सारे चैप्टर्स हैं जिसमें से मैं आपको the book that save the earth, Bholi, necklace, making of scientist, Footprints Without Feet, question of trust, midnight visitor, thief story करा चुकी हूँ। ये मैं आपको लाइन बाय लाइन भी करा चुकी हूँ, अलग-अलग वीडियोस में बार-बार बता रही हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, और मैं आपको पूरा कंप्लीट भी करा चुकी हूँ। और अब हम जा रहे हैं लास्ट चैप्टर पे, a triumph of surgery. Let's start the chapter. अब ये जो चैप्टर है ना, ये इसमें है तीन कैरेक्टर। एक है मिसेस पम्फ्रे जो बहुत ही रिच लेडी है, उनका कुत्ता है ट्रिकी, और एक है डॉक्टर हीरियट जो कि एक वेट है, डॉग्स के डॉक्टर है, जानवरों के डॉक्टर है। तो अब मिसेस पम्फ्रे अपने ट्रिकी से बहुत ज़्यादा प्यार करती हैं, लाड प्यार में उसे इतना खिला देती हैं, इतना खिला देती हैं कि उसकी तबीयत खराब होने लगती है। ठीक है, अभी जैसे मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ, आपने बीच में देखा होगा कि जो की तबीयत भी खराब हो गई थी, देखा था कि नहीं? अगर जो लोग मुझे पहले से जानते हैं, जो लोग अभी जुड़े हैं उन्हें तो नहीं पता होगा। सो, जो से मैंने आपको आज मिलवाया, मेरी पेट है, तो हम जो को लाए थे अभी पंद्रह तारीख को ही, उसकी तबीयत खराब हो गई थी। तबीयत क्यों खराब हुई थी? मैंने आज से पहले कभी कोई पेट पाला नहीं, मेरे को कुत्तों से वैसे ही डर लगता है, ठीक है। तो जो आ गई, उसकी किस्मत में था वो आ गई। अब वो आ गई तो भाई आ, किसी ने हमें बोल दिया कि जो तो बहुत कमज़ोर है, है ना, तुम इसे अच्छे से खाना नहीं देते हो, ये नहीं करते हो। अब हम तो वही खाना दे रहे थे जो हमें बताया गया था, तो हमने क्या करा, उसे थोड़ा सा ज़्यादा खाना देना शुरू करा। अब हमने ज़्यादा खाना देना जब उसे शुरू करा ना, तो उसने रात में रोना शुरू करा। अब हमें समझ ना आए कि ये रो क्यों रही है। अब और क्या करा उसने कि ना वो मतलब खड़े होकर एकदम जैसे हम तड़पते हैं ना हम पेन में, वैसा उसने करना शुरू कर दिया। एकदम बॉडी शिवर कर रही है और रो रही है। और भाई हम तो बहुत डर गए, मे-, मेरा तो रोना शुरू हो गया, भाई मैं तो वैसी बात बात पे रो देती हूँ, तो मेरा तो रोना शुरू हो गया। और मुझे समझ ना आए, हमने डॉक्टर को वीडियो भेजी, डॉक्टर ने हमें और डरा दिया, क्योंकि सारे डॉक्टर्स भी अच्छे नहीं होते हैं, मतलब कुछ डॉक्टर्स, काफ़ी डॉक्टर्स बहुत अच्छे होते हैं, बट कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ठगते हैं। तो अभी डॉक्टर ने क्या बोला कि डिस्टेम्पर, अब डिस्टेम्पर क्या होता है, एक तरीके की बीमारी होती है, ठीक है। अगर आप गूगल करोगे ना आपको पता चलेगा बहुत गंदी बीमारी होती है जो डॉग्स को हो जाती है, और अगर वो छोटे पप्पीज को हो जाए तो वो बच नहीं पाते, ठीक है, वो बच नहीं पाते। तो मैं बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गई। तुम्हें याद होगा एक दिन तो मैं क्लास भी नहीं ले पाई, मैंने कम्युनिटी पोस्ट भी किया था कि जो की तबीयत ठीक नहीं है, जब तुम सबने गेट वेल सून बोला, तो भाई मुझे तो बहुत डर लग गया, वो बहुत ऑफन रोने लगी। तो फिर ना ऐसी हमने दो तीन वेट को चेंज कराया, हम लोग दिल्ली भी गए, सोचो यहाँ से दिल्ली इज लाइक डेढ़ घंटा ट्रैवल किया, बहुत रेल बन गई। फाइनली एक अच्छा डॉक्टर मिला, जहाँ जहाँ मैं रहती हूँ, जहाँ दिल्ली में मेरा घर है उसी के पास एक अच्छा वेट मिला।
एंड उसने बताया कि ना इसे गैस का पेन है, ये ये डिस्टेम्पर नहीं है। अभी हमें इसका टेस्ट फिर भी कराना है श्योर होने के लिए, बट एटलीस्ट उसने थोड़ा होप दिया कि गैस का पेन है और ड्यू टू क्योंकि इसके डाइट में डिफरेंस कुछ कुछ तो आया है तो मे बी इसको उस चीज़ से फिर इसकी दवाइयाँ शुरू हुई तो अभी टचवुड चीज़ ओके। मेरा बताने का क्या पॉइंट है कि हम डॉ-, हम डॉग से जितना मर्जी प्यार कर लें, है ना, डॉग से हम प्यार कर ले, बट हमें उनको एक एक डाइट में रखना पड़ता है, क्योंकि कुत्ते ऐसे हैं, डॉग्स ऐसे होते हैं कि आप उन्हें जितना दे दो वो खा लेंगे। उनका एपेटाइट ऐसा है कि जो मर्जी दे दो वो कभी भी किसी भी टाइम, अभी भी मैं उसे नींद से जगा के बोलूँ जो खा ले वो खा लेगी, ठीक है। तो हमें ध्यान रखना पड़ता है। बट यहाँ पे मिसेस पम्फ्रे क्या करती हैं, देती जाती है, देती जाती है, देती जाती है। अब देती जा रही है तो उसकी तबीयत खराब हो रही है, ठीक है। तो इसके ऊपर ये चैप्टर है। सो, अभी डॉक्टर है यहाँ पे जेम्स हीरियट, जो कि बहुत ज्यादा परेशान है, वरीड है, क्योंकि वो रास्ते से जा रहे हैं और वो अपनी गाड़ी रोकते हैं और उन्हें ट्रिकी दिखता है और मिसेस पम्फ्रे दिखती है। वो देखता है ट्रिकी की हालत कैसे हो गई, इतना मोटा हो गया है ये, है ना, इसके पैर ही नहीं दिख रहे चलते हुए, ऐसा लग रहा है खुद को घसीट रहा है, एकदम ब्लॉटेड सॉसेज मीट की तरह लग रहा है एकदम ट्रिकी। सो ट्रिकी बहुत फैट हो गया, एकदम ब्लॉटेड सॉसेज की तरह लग रहा है, उसकी आंखें एकदम रेड है, उसकी जीभ बाहर आ रही है। हालत डॉक्टर तो देख के समझ जाता है ना भाई हालत क्या है इसकी, तो डॉक्टर देख के समझ गया भाई हालत बहुत खराब है। मिसेस पम्फ्रे उसकी ओनर थी। She has given him malt and cod liver oil and a bowl of Horlicks every night but nothing works. अभी क्या हुआ, इसको आ, बहुत सारा ये डाइट देती जा रही थी, देती जा रही थी, देती जा रही थी। मिस्टर हीरियट ने पहले भी इन्हें वार्न किया था कि आप इसे स्ट्रिक्ट डाइट पे रखो, इसको इतना मीठा मत दो, बट वो देती जा रही थी फिर भी प्यार में, लाड में। तो जेम्स हीरियट ने रियलाइज करा कि ट्रिकी की ना केवल गलती क्या है, ग्रीड। ग्रीड मतलब लालच, जो कि हर डॉग होता है लालची, है ना। अब वो ट्रेनिंग हो तो नहीं होगा, बट हर डॉग लालची होता है इनिशियली। तो डॉक्टर हीरियट ने एडवाइस किया कि आप कट मतलब रिड्यूस कर दो, कम कर दो, जो ट्रिकी का खाना है ना आप उसको कम कर दो और आप उसे एक्सरसाइज कराओ, उसे स्ट्रिक्ट डाइट पे रखो। अगर आप उसे डाइट पे नहीं रखोगे, एक्सरसाइज नहीं कराओगे, है ना, खाना कम नहीं करोगे, तो वो बहुत जल्दी बीमार पड़ जाएगा और उसकी जान को भी खतरा हो सकता है। और इसलिए हम, हम भी अगर जो को खाना देते हैं ना, हम उसको एक्सरसाइज कराते हैं कि भाई नहीं तू भाग, तो हम भागते हैं उसके साथ, हम जितने भी थके हो अपन भागते हैं, थोड़ा खेलते हैं ताकि उसका खाना पच जाए। तो अभी क्या हुआ, थोड़े दिन में जैसे कि डॉक्टर हीरियट ने प्रिडिक्ट किया था, देखकर समझ गए थे ट्रिकी की हालत खराब है, मेरे पास कॉल आने वाला है, तो बिल्कुल वैसे ही थोड़े दिन में बच्चों कॉल आ जाता है उनके पास मिसेस पम्फ्रे से। वो दहाड़े मार मार के फोन पे रो रही है कि मेरा ट्रिकी उल्टियां कर रहा है, मैं बता रही हूँ आपको मेरे ट्रिकी को कुछ हो गया है, तो वो रो रही है।
कि मेरा ट्रिकी वॉमिटिंग कर रहा है, है ना, वो सिर्फ अपने रग पे पड़ा हुआ है, खेल नहीं रहा है, कुछ नहीं कर रहा है, पैंटिंग मतलब तेज तेज सांसें ले रहा है। सो डॉक्टर उसको बोलते हैं कि ट्रिकी को आपको हॉस्पिटलाइज करना पड़ेगा, क्योंकि उन्हें पता है कि घर पे ये रख नहीं पाएगी ट्रिकी को, खाना दे दी जाएगी। तो चौदह दिन के लिए, दो हफ्तों के लिए, फोर्टनाइट के लिए उसको हॉस्पिटलाइज करना पड़ेगा, अंडर ऑब्जर्वेशन रखना पड़ेगा। अब एट द सर्जरी, सर्जरी क्या है, क्लिनिक है, हॉस्पिटल है, ऐसा नहीं है कि डॉग की सर्जरी हुई, तो हॉस्पिटल उसको लेकर गए। अब जब हॉस्पिटल लेके जा रहे थे तो सारे सर्वेंट्स को बुला लिया, क्योंकि बहुत अमीर है, कि जाओ इसका नाइट बेड लेकर आओ, आफ्टरनून बेड लाओ, फलाना लाओ, ये लाओ, वो लाओ। तो सब लेकर आए और फटाफट से भाई उसको हॉस्पिटल ले गए डॉक्टर उठाकर। सब लोग दहाड़े मार मार के रो रहे हैं। अब जैसे ही वो हॉस्पिटल पहुंचा तो जो वहां के लोकल डॉग्स हैं वो आकर सूंघ रहे हैं, अरे बोल रहे हैं इसमें कोई मजा नहीं है, खेल नहीं रहा, अनइंटरेस्टिंग ऑब्जेक्ट है, सब उससे बात नहीं कर रहे, चले गए, क्योंकि वो मोशनलेस पड़ा है। अब जितनी भी चीजें मिसेस पंफ्रे ने दी उसमें से किसी का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा, उसे कोई वीवीआईपी ट्रीटमेंट नहीं दे रहे, ठीक है। अब क्या हो रहा है, यहाँ पर उसको वार्म लूज बॉक्स में ही रखा गया है, जैसे बाकी कुत्तों को रखा जाता है। दो दिन तक उसे खाना नहीं दिया गया, केवल पानी दिया गया, क्योंकि प्रॉब्लम ही यही थी कि उसे खाना दिया जा रहा था। तो दो दिन तक कोई खाना नहीं दिया, केवल पानी दिया। दूसरे दिन उसने थोड़ा सा अपने सराउंडिंग्स में इंटरेस्ट दिखाना शुरू करा। तीसरे दिन उसने थोड़ा सा आवाज निकालना शुरू करा। अब ट्रिकी वॉक करने लगा और देखने लगा। अब उसे भूख लग रही थी, है ना, तो अब वो दूसरे जो डॉग्स के बाउल्स हैं उनको थोड़ा सा लिक करने लगा, चाटने लगा। अब आगे क्या हुआ, ट्रिकी की प्रोग्रेस धीरे धीरे होने लगी। अब उसको धीरे धीरे इन्होंने खाना देना शुरू करा, है ना। अब खाने के लिए उसे फाइट करना ही है, जैसे कि बाकी कुत्ते एकदम से भागते हैं खाना देख के, वैसे ट्रिकी को भी भागना है। अब क्या हुआ, उसे कोई भी मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं दिया गया। अब वो क्या करता था, डॉग्स के साथ भागता था, खेलता था, फाइट करता था अपने फूड के लिए, रैट्स के पीछे भागता था रात में। तो जो उसकी एक्सरसाइज की कमी थी ना, वो उसको यहाँ पे देने लगे। अब डॉक्टर हिरियट मिसेस पंफ्रे को बता देते हैं, क्योंकि वो रोजाना कॉल करती है तो डॉक्टर हिरियट को भी अच्छा नहीं लगता, तो वो बता देते हैं कि बहन तुम्हारा कुत्ता सही है, एकदम अभी ठीक हो रहा है, डेंजर में नहीं है, रिकवर हो रहा है जल्दी जल्दी। अब जैसे ही मिसेस पंफ्रे ये सुन लेती है कि वो रिकवर हो रहा है, तो उसकी इम्यूनिटी के लिए क्या क्या भेजना शुरू करती है, अंडे, एक टाइम पे दो डजन, ताकि स्ट्रेंथ बिल्ड हो, वाइन, ब्रांडी सब दे रही है उसको। इस औरत को अभी भी समझ में नहीं आ रहा कि उसकी बीमारी क्या थी। जैसी उसने सुना कि प्रोग्रेस हो रही है, फिर से भिजवाना शुरू कर दिया। अब डॉक्टर क्या कर रहे हैं, ट्रिकी को तो दे नहीं रहे कुछ, क्योंकि उसको देंगे तो फिर बीमार पड़ेगा, वो खुद खा रहे हैं, और इसलिए वो टेम्प्टेड है उसे परमानेंट गेस्ट की तरह रखने के लिए। ये क्वेश्चन आ जाता है बोर्ड में, ठीक है, कि भाई हम ट्रिकी को अपने पास ही रख लेते हैं, एज अ परमानेंट गेस्ट ही हम लोग रख लेते हैं, क्योंकि क्या हो रहा है? क्योंकि ये जो भिजवा रही है वो सारे सर्जरी के लोग खा रहे हैं, उनका स्टाफ खा रहा है कि हम तो अच्छा अच्छा खाना खाएँगे, अंडे खाएँगे, वाइन पियेंगे, ब्रांडी पियेंगे, मजे करेंगे। बट क्योंकि वो ऐसा नहीं कर सकते तो फाइनली वो मिसेस पम्फ्रे को इन्फॉर्म करते हैं that Tricki has recovered and आप उसको कलेक्ट करने आ सकते हो। अब आगे क्या हुआ, दो हफ्तों के अंदर, दो हफ्ते वो रहकर आया हॉस्पिटल में, दो हफ्तों में वो जितना मोटा था ना उससे एक फ्लेक्सिबल, आराम से एकदम पतला, एकदम फिट डॉग बन गया था, वो हार्ड मसल्ड एनिमल बन गया था। When Tricki sees his mistress, जैसे ही ट्रिकी अपनी मिसेस पम्फ्रे को देखता है तो एकदम से उनकी गोदी में चला जाता है, उन्हें चाटने लगता है, प्यार करने लगता है। अब जैसे ही कार आगे बढ़ती है तो मिसेस पम्फ्रे विंडो से अपना सर बाहर निकालती है, उनकी आँखों में आँसू भरे होते हैं एंड वो क्या बोलती हैं कि ओ मिस्टर हीरियट, मैं आपका शुक्रिया अदा कैसे कर पाऊँगी, this is a triumph of surgery. Triumph मतलब विक्ट्री, कि ये जीत है। ठीक है बेटा जी। सो यहाँ पर ये जो पूरा का पूरा चैप्टर है और ये जो क्लास है वो समाप्त होती है। क्लियर एवरीवन? समझ में आया? एक बारी जल्दी से बता दो, फिर एंड करते हैं क्लास को। आज हमारी क्लास दो घंटे चल रही है, ठीक है। सो आई होप कि आपके सारे चैप्टर्स का एक अच्छा रिवीजन हो गया होगा, ठीक है। अगर आपका एग्जाम आसपास है या नहीं भी है, अगर आपको रिवाइज करने हैं सारे ही चैप्टर्स तो आपको अलग-अलग वीडियो देखने से अच्छा है कि एक ही वीडियो में आप लोग सारे के सारे चैप्टर्स को रिवाइज कर सकते हो, इसलिए मैंने ये क्लास लिया, ठीक है। मजा आ गया, बहुत बढ़िया। तो कमेंट भी कर दिया करो, कल भी मैंने बोला था कमेंट कर देना, केवल तीस बच्चों ने कमेंट किया। मतलब क्लास देखने आते हैं चार सौ बच्चे और कमेंट करते हैं तीस बच्चे, तो सोचो टीचर को कितना बुरा लगता होगा। एटलीस्ट जो बच्चे आखिरी तक रुके, जैसे कि अभी भी मैं देख रही हूँ एक सौ साठ, डेढ़ सौ बच्चे तो आखिरी तक रुके ना, लास्ट तक रुके ना, तो एटलीस्ट तुम डेढ़ सौ भी कमेंट करोगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो एटलीस्ट यार कमेंट तो कर दिया करो, ठीक है। Thank you Jenny, thank you so much, thank you everyone for, for all your love. बहुत बोल ली है इसलिए मेरी जबान लड़खड़ा रही है, बट ठीक है guys, thank you so much. अभी रेस्ट वेस्ट कर लो, खाना वाना खा लो, नहीं खाया तो मैं भी खा लूँ। कल मिलेंगे अपन भाई लोग, ठीक है। Thank you so much, love you, bye bye. ये जो, अ, पीडीएफ है, जो कल की भी पीडीएफ है, मैं भूल गई थी क्योंकि रात हो गई थी कल भी, तो मैं थक गई थी बहुत, तो मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगी, फिकर नॉट, कल टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगा और आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में पहले नंबर पे लिंक है। ऑल राइट, बाय बाय जी, टेक केयर।